हेलो एवरीवन, कैसे हैं दोस्तों आप लोग? उम्मीद है दोस्तों आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। आइए, स्वागत है आप लोगों का नई क्लास में, नए चैप्टर के अंदर। आज एक नया चैप्टर शुरू करेंगे जिसका नाम होगा Cost. डिटेल में लिख दिया जाता है इसको Theory of Cost, लेकिन हम यहाँ पर कुल मिला के Cost के बारे में ही सारी बातें पढ़ने वाले हैं। सर इसके अंदर क्या-क्या पढ़ेंगे? सबसे पहले इसके अंदर हम मीनिंग या तो कह सकते हो कंसेप्ट ऑफ Cost, Cost का कंसेप्ट क्या होता है, Cost की मीनिंग क्या होती है, सर हमको पता है, जो खर्चा करते हैं ना हम उसको कहते हैं Cost. नहीं, ये आपकी अकाउंटिंग की डेफिनेशन एक जगह ठीक है, लेकिन मैं हमेशा कहता हूं कि आप क्योंकि कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, अक्सर आप बचपन से अकाउंटिंग पढ़ते आते हैं, लेकिन आपको समझना चाहिए कि अकाउंटिंग अपने आप में एक डिपेंडेंट सब्जेक्ट है। अकाउंटिंग के अंदर जितने भी आप वेरिएबल, जो भी डेफिनेशन, जो भी प्रिंसिपल, जो भी प्रैक्टिसेस आप यूज करते हैं, वो हर सब्जेक्ट में से थोड़ा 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 लेके बनाई गई है। लेकिन Economics अपने आप में एक डिसीजन मेकिंग का सब्जेक्ट है। जैसे अकाउंटिंग एक रिपोर्टिंग का सब्जेक्ट है, Economics एक डिसीजन मेकिंग का सब्जेक्ट है, इसलिए Economics के अंदर Cost के मायने यहां पर बदल जाते हैं। तो यहां पर Economics के पॉइंट ऑफ व्यू से Cost का मीनिंग क्या होना चाहिए, Cost के कंसेप्ट क्या होना चाहिए, पहले हम ये डिस्कस करेंगे। जैसे हमने पिछले चैप्टर के अंदर प्रोडक्शन वाले चैप्टर के अंदर प्रोडक्शन फंक्शन डिस्कस किया था, वैसे ही यहां पर हमारा जो दूसरा टॉपिक डिस्कस करने वाला होगा वो होगा cost function. Cost function, production function के अंदर हम कहते थे it is the functional relationship between the physical input and physical output. हम जितना इनपुट डालेंगे उसके अगेंस्ट में जो हमारे पास में आउटपुट आएगा, इन दोनों के बीच में जो फंक्शनल या बिहेवियरल रिलेशनशिप को हम एनालाइज करते थे उसको कहते थे प्रोडक्शन फंक्शन। लेकिन अब मैं यहां पे कह रहा हूं कि जब मैं अपने आउटपुट के साथ अपने फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की Cost को कंपेयर करके एक फंक्शनल रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करूंगा तो उसको कहते हैं हम लोग Cost Function. प्रोडक्शन फंक्शन में हमने दो तरीके के प्रोडक्शन फंक्शन पढ़े थे, एक था शॉर्ट रन प्रोडक्शन फंक्शन, एक था लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन। वैसे ही Cost Function के अंदर भी हम दो तरीके के प्रोडक्शन Cost Function पढ़ेंगे, एक होगा शॉर्ट रन Cost Function और दूसरा होगा long run cost function. Short run cost function और लॉन्ग रन Cost Function के साथ साथ प्रोडक्शन और Cost के बीच में क्या रिलेशनशिप है, प्रोडक्शन और Cost को एक दूसरे से कैसे लिंक किया जा सकता है, कैसे प्रोडक्शन और Cost एक दूसरे के साथ में एक डायरेक्ट रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करके चलती है, इसको अल्टीमेटली हम लोग कहते हैं linkage. The linkage between the production function and cost function, linkage between production function and cost function. इसके बाद एक चीज आप और यहां पर सीखेंगे, एक चीज को और यहां पर समझेंगे, वो होगा यहां पर economies and diseconomies of scale. Economies and diseconomies of scale. इतने टॉपिक हम सर ये होता क्या है, क्या होता है जब हम लॉन्ग रन में धीरे धीरे, जैसे हमने प्रोडक्शन फंक्शन के अंदर पढ़ा था, हम लॉन्ग रन के अंदर अपने बिजनेस के साइज या स्केल को डिफाइन करने की कोशिश करते हैं। हम ये सोचते हैं कि हमारा ऑप्टिमम लेवल ऑफ साइज क्या होना चाहिए, optimum level of scale of business क्या होना चाहिए। तो वैसे ही लॉन्ग रन में जैसे जैसे हम अपने बिजनेस के साइज को बढ़ाते हैं या बिजनेस के साइज को कम करते हैं, तो इनिशियली जैसे आपके लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन के अंदर हुआ था, तीन अलग-अलग स्टेजेस होती थी। सबसे पहले लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन में एक आता था इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल, फिर आता था कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल, फिर आता था diminishing return टू स्केल। अब ये const increasing return to scale, constant return to scale और diminishing return टू स्केल के अंदर आपकी Cost में भी कुछ चेंजेस आते हैं। जब तक आपको इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल मिलता रहेगा तब तक आपकी per unit cost long run में कम होती चली जाएगी। इसको हम लोग कहते हैं इकोनॉमीज ऑफ स्केल। बिजनेस का साइज बड़ा करने से जो एक्स्ट्रा इकोनॉमीज या बचत हमको मिलती है उसको कहते हैं हम लोग इकोनॉमीज ऑफ स्केल। लेकिन बिजनेस का साइज जरूरत से ज्यादा अगर बड़ा कर दिया जाए तो फिर एप्लीकेबल होता है law of diminishing return to scale. यहां पर cost of production per unit बढ़ने की, कम होने की बजाय cost of production per unit बढ़ना शुरू हो जाती है। इसका कारण क्या, इसको हम लोग कहते हैं ये जो हमें शुरू में बचत मिलती है, इकोनॉमीज मिलती है, यही बाद में जाके डिसइकोनॉमीज में कन्वर्ट होना शुरू हो जाती है। तो इसको कहते हैं हम लोग डिसइकोनॉमीज ऑफ स्केल। तो यहां पर लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन के कारण कौन कौन सी इनिशियली इकोनॉमीज मिलती हैं, बाद में वही इकोनॉमीज कैसे डिसइकोनॉमीज में कन्वर्ट हो जाती है, इसकी बात हम यहां पर करेंगे। तो ऐसे करके इतने टॉपिक्स हमने इस चैप्टर के अंदर कवर करने। सर लेक्चर कितने होंगे कुल मिला के? सबसे पहला तो मेरा लेक्चर होगा meaning, concept and types of cost. Types of cost ये होगा दोस्त मेरा पहला lecture, that will be my first lecture. Second lecture किससे रिलेटेड होगा? सेकंड लेक्चर रिलेटेड होगा Cost Function से। थर्ड लेक्चर रिलेटेड होगा लॉन्ग रन Cost Function से रिलेटेड। सर उसके बाद लिंकेज, दोस्त शॉर्ट रन Cost Function को शॉर्ट रन में जो लॉ एप्लीकेबल होता था law of variable proportion, उसके साथ यहीं पर लिंक करेंगे। तो शॉर्ट रन की प्रोडक्शन फंक्शन और शॉर्ट रन की Cost की लिंकेज यहीं पर हो जाएगी। लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन और लॉन्ग रन Cost Function के बीच में जो रिलेशनशिप है या लिंकेज है, इसको हम थर्ड लेक्चर के अंदर ही कवर कर लेंगे। और क्योंकि economies and diseconomies of scale ये लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन के कारण ही जनरेट होती है, इसीलिए इसको भी थर्ड लेक्चर के अंदर जब हम लॉन्ग रन Cost Function को एनालाइज करेंगे और पढ़ेंगे तो इकोनॉमीज और डिसइकोनॉमीज ऑफ स्केल को भी इसी के साथ हम कवर करेंगे। इतना क्लियर है? यस सर। तो कुल मिला के मेरे तीन लेक्चर बनने हैं।
तीन लेक्चर के अंदर हम इस टॉपिक को खत्म कर देंगे। शुरू करें? यस सर, शुरू करो। चलो, सबसे पहले बात आती है meaning. What is the meaning of cost? Accounting में हम कहते हैं कि हम गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करने में, हम अपने बिजनेस की मेंटेनेंस में, बिजनेस के रनिंग में, बिजनेस के मेंटेनेंस में, डिस्ट्रीब्यूशन में, सेलिंग में, एडवर्टीजमेंट में जितने पैसे हम खर्च करते हैं उसको हम लोग कहते हैं Cost इनकर्ड या एक्सपेंसेस इनकर्ड। अकाउंटिंग के अंदर आप एक वर्ड यूज करते थे एक्सपेंसेस और उसके साथ लगाते थे इनकर्ड। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली अगर आपको बिजनेस करना है तो गुड्स एंड सर्विसेज के प्रोडक्शन में, रनिंग में, मेंटेनेंस में, डिस्ट्रीब्यूशन में, सेलिंग में, सब जगह आपको पैसे खर्च करने पड़ते थे। इन खर्चों को आप कहां करते थे? एक्सपेंस, बिल्कुल ठीक है। और क्योंकि हमारी अकाउंटिंग अक्रूअल बेसिस अकाउंटिंग होती थी, इसलिए हम एक्सपेंसेस के आगे एक वर्ड लगाते थे इनकर्ड वर्ड। इनकर्ड वर्ड अपने आप में यह बताता है कि जो भी एक्सपेंसेस आप अपनी अकाउंट्स की बुक में रिकॉर्ड करेंगे वो अक्रूअल बेसिस पर होगा, ड्यू बेसिस पर होगा। लेकिन Economics कहती है cost is not the expenses which has been incurred for producing or running or maintenance of the business and all that. Economics कहती है, Economics के अंदर Cost का मतलब होता है Cost. Economics कहती है monetary value of, monetary value of sacrifices. आप जो भी सेक्रीफाइस कर रहे हैं उन सारे सेक्रीफाइसेस की जो भी मॉनेटरी वैल्यू हो सकती है, अब या तो आपको सीधे सीधे मिल जाए और या तो आप उसको कहीं से कैलकुलेट करके निकालो, जो भी उसकी मॉनेटरी वैल्यू हो सकती है उसको कैसे Cost. अब सर सेक्रीफाइस कर क्यों रहे हैं? सवाल यह है कि सर हम कहां सेक्रीफाइस कर रहे हैं? हम सेक्रीफाइस कर रहे हैं प्रोडक्शन में। हम जब गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करते हैं, जब हम अपने इनपुट को यूज करते हैं आउटपुट लेने के लिए, तो ये जो इनपुट हम अपनी प्रोडक्शन प्रोसेस में यूज कर रहे हैं, ये जो इनपुट हम अपनी प्रोडक्शन प्रोसेस में लगा रहे हैं, उन इनपुट्स को हम सेक्रीफाइस कर रहे हैं। इन वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन या इन फैक्टर प्रोडक्शन को हम सेक्रीफाइस कर रहे हैं आउटपुट लेने के लिए, तो इस सेक्रीफाइस की जो मॉनेटरी वैल्यू होगी, Economics इसको Cost कहती है। सो, अगर कोई तुमसे पूछे what is the meaning of cost, तो अगर Economics के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जवाब देना हो तो आपका जवाब होना चाहिए cost is the monetary value of sacrifices made for the production of goods and services. हम जो गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करते हैं उन सारे प्रोडक्शन के लिए जो भी हम अपने फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को सेक्रीफाइस कर रहे हैं, उस सेक्रीफाइस की जो मॉनेटरी वैल्यू हो सकती है वो कहलाती है cost. So that is the meaning of cost. Sir तो अल्टीमेटली है तो ये अकाउंटिंग की डेफिनेशन नहीं, अकाउंटिंग और Economics के बीच में बहुत जमीन आसमान का अंतर आ जाता है। अगर इसको और समझना है कि सर अकाउंटिंग Cost और इकोनॉमिक Cost के बीच में कहां डिफरेंस आता है, तो सबसे पहले अब मुझे डिस्कस करना पड़ेगा टाइप्स ऑफ Cost. सबसे पहले टाइप ऑफ Cost पढ़ो। टाइप ऑफ Cost में तुमको खुद समझ में आ जाएगा कि कहां कहां कैसे कैसे चेंजेस होते हैं। टाइप ऑफ Cost में सबसे पहले हम जो Cost की क्लासिफिकेशन करते हैं, कुल मिला के हम यहाँ डिफरेंट क्लासिफिकेशन ऑफ Cost की बात करेंगे। हम जो सबसे पहले Cost की क्लासिफिकेशन करते हैं वो होता है सबसे पहले on the basis of, on the basis of ownership.
of factor of production. Factor of production की ओनरशिप किसके पास में? दोस्त मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, लिख लिख के आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, आप भी ऐसे ही मेरे साथ साथ में एक नोटबुक के अंदर आप नोट्स बनाते चलें तो इससे आपको शॉर्टकट में जो नोट्स एग्जाम के समय रिवीजन करने के लिए चाहिए हैं वो भी मिल जाएंगे। सर इनको यूज कैसे करना है? एग्जाम के समय जब आप रिवीजन करने बैठेंगे तो ये जो मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, जिसको आप मेरे साथ साथ, मेरी उम्मीद है कि आप मेरे साथ साथ किसी नोटबुक में नोट डाउन कर रहे होंगे, सबसे पहले आप इसको पढ़ेंगे, ठीक, क्योंकि शॉर्टकट में यहाँ पे सब कुछ लिखा होगा, आप इसको पढ़ेंगे। एग्जाम के समय रिवीजन करते समय अगर इसको पढ़ते पढ़ते, इन नोट्स को पढ़ते पढ़ते अचानक आपको ऐसा लगा कि यार ये पर्टिकुलर पॉइंट जो सर ने लिखवाया था ये याद नहीं आ रहा किससे रिलेटेड है, तो फिर आप नोट्स, जो डिटेल नोट्स आपको मिलेंगे उन डिटेल नोट्स में उस पर्टिकुलर पॉइंट को आप रेफर करेंगे, डिटेल नोट्स में जाके उस पर्टिकुलर पॉइंट को डिटेल में पढ़ेंगे, उसके बाद आप आगे अपनी फर्दर रिवीजन करेंगे। इससे जो डिटेल्ड नोट्स हैं रिवीजन के समय आपको उन डिटेल्ड नोट्स को पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ जो पॉइंट्स आप अपने हैंडमेड नोट्स में नहीं समझ पा रहे हैं, एकदम से आपको क्लिक नहीं हो रहा, एकदम से आपको याद नहीं हो रहा, सिर्फ उन्हीं पॉइंट्स को समझने के लिए आपको डिटेल नोट्स को रिफर करना पड़ेगा। ठीक, चलते हैं सर। सर ये on the basis of factor production क्या होता है? तो सुनो दोस्त, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन में एफओपी लिख रहा हूं, FOP stands for the factor of production. Factor of production कितने टाइप के हो सकते हैं सर? फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन चार होते हैं। कौन कौन से sir? Land, labour, capital and entrepreneurship. मैंने कहा कोई ना कोई तो इन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन का मालिक होगा, ये बात तो पक्की है। यस सर, ये बात तो पक्की है। हो सकता है कि इन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन का मालिक कोई बाहर वाला हो। बाहर वाला हो मतलब हम एक बिजनेस फर्म है जिनका काम है गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करके बेचने का, हमारा एक मालिक है, एंटरप्रेनर है, तो कुछ फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन का मालिक एंटरप्रेनर खुद हो सकता है और कुछ फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन का मालिक एंटरप्रेनर नहीं है, तो उसको इन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को बाहर से लेके आना पड़ता है। ठीक, तो हो सकता है कुछ फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की ओनरशिप एंटरप्रेनर के पास में हो, तो ऐसे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को हम लोग कहते हैं self owned factor of production. Self owned factor of production. Self owned factor of production का मतलब है कि ये वो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है जिनकी ओनरशिप बिजनेस के एंटरप्रेनर के पास में खुद है। दूसरे हो सकते हैं दोस्त borrowed factor of production. Sir ये क्या होता है बोरोड फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन? दोस्त जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, भाई एक बात तो पक्की है, प्रोडक्शन करने के लिए लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप सबकी जरूरत है। कोई भी एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन अगर आपके पास में नहीं है तो आप प्रोडक्शन नहीं कर सकते। सर बिना लैंड के हम प्रोडक्शन कर सकते हैं। मैंने कहा कैसे? सर देखो, हम जो रॉ मटेरियल यूज करते हैं वो भी मैन मेड मटेरियल है। मैंने कहा ठीक है, तो कैपिटल में आ गया। मैंने कहा बिल्कुल सही। सर हम जो प्रोडक्शन प्रोसेस में मशीनरी वशीनरी और जो बिल्डिंग विल्डिंग यूज करते हैं वो भी मैन मेड मटेरियल है, तो वो भी कैपिटल के अंदर आ गया। तो सर हमने लैंड को यूज ही कहाँ किया? दोस्त बिना हवा, बिना पानी के, बिना सनलाइट के, बिना लाइट के आप प्रोडक्शन कर सकते हो क्या? नहीं कर सकते। इसका मतलब जो आप एयर यूज कर रहे हैं, वाटर यूज कर रहे हैं, जो दूसरे भर के दुनिया भर की चीजें जो आपको नेचर ने फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड की है, कई तो वो चीजें भी हैं जिनके बिना आप प्रोडक्शन नहीं कर सकते, इसलिए आप डायरेक्टली ना सही इनडायरेक्टली आप लैंड को तो यूज कर ही रहे हैं, ये बात तो पक्की है। तो कोई भी एक फैक्टर प्रोडक्शन अगर मिसिंग है तो आप प्रोडक्शन नहीं कर सकते, ये बात तो पक्की हो गई। अब इन फैक्टर प्रोडक्शन में देखना पड़ेगा कि कौन से फैक्टर प्रोडक्शन की ओनरशिप बिजनेसमैन के पास खुद है। सर फॉर एग्जाम्पल, <clears throat> सबसे पहले सारे के सारे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को इकट्ठा करना, इनके बीच में कोऑर्डिनेशन एस्टेब्लिश करना, सारे फैक्टर प्रोडक्शन को इकट्ठा करके गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोड्यूस करने का रिस्क लेना और अल्टीमेटली नए नए डेवलपमेंट करते रहना, these are the three basic function of an entrepreneur. कौन कौन से? एक तो इनिशिएटिव, दूसरा रिस्क बियरिंग और तीसरा इनोवेशन। तो ऐसे तीन फैक्टर या तीन फंक्शन तो एंटरप्रेन्योर को खुद परफॉर्म करने। बिजनेस को मैनेज करने के लिए वो अपनी खुद की मैनेजरियल कैपेसिटी या मैनेजरियल एबिलिटी को यूज कर रहा है फॉर मैनेजिंग द बिजनेस। तो ultimately entrepreneurship factor production ऐसा है, एंटरप्रेन्योरशिप फैक्टर प्रोडक्शन ऐसा है जो कि एंटरप्रेन्योर का खुद का है। दूसरा, हो सकता है कि बिजनेसमैन ने जो भी कैपिटल इन्वेस्टमेंट है, ये कैपिटल इन्वेस्टमेंट भी इसने खुद किया हो, कैपिटल इन्वेस्टमेंट। तो ये जो दो फैक्टर प्रोडक्शन है, इसकी ओनरशिप किसके पास चली गई? एंटरप्रेन्योर के पास चली गई। बाकी नेचुरल रिसोर्सेज मान लेते हैं एंटरप्रेन्योर के पास नहीं है तो उसको लैंड कहीं ना कहीं से बोरो करके लाना पड़ेगा। नेचुरल रिसोर्सेज जो उसकी प्रोडक्शन प्रोसेस में जरूरी है, उन नेचुरल रिसोर्सेज को उसको मांग के लाना पड़ेगा, खरीद के लाना पड़ेगा, that is the borrowed factor of production. उसके बाद लेबर फैक्टर प्रोडक्शन उसके पास में नहीं है, इसलिए उसको लेबर भी बाहर से लानी पड़ेगी, और लेबर अगर बाहर से लानी पड़ेगी तो लेबर की कॉस्ट या वेजेस भी उसको अलग से पे करनी पड़ेगी। तो कुछ फैक्टर प्रोडक्शन, अब ऐसा भी हो सकता है कि सर बिजनेस के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के लिए उसके पास कैपिटल नहीं है, तो फिर कैपिटल अगर उसके पास में ना हो तब उसको ये पैसे लोन लेके कहीं से लाने पड़ सकते हैं और उसके बाद बिजनेस के अंदर जो भी कैपिटल इन्वेस्टमेंट की जरूरत है तब वो करे। तो अगर कैपिटल बिजनेसमैन के पास खुद नहीं है तो ये कैपिटल भी उसको बाहर से मांग के लानी पड़ सकती है। इतना ठीक। तो कुछ फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन ऐसे हैं जो एंटरप्रेन्योर के पास खुद के हैं, लेकिन कुछ फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन ऐसे हैं जो उसको बोरो करके लाने पड़ते हैं, मांग के लाने पड़ते हैं, उनको कहते हैं बोरोड फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन। तो सर इनके बीच में हम क्लासिफिकेशन कर क्यों रहे हैं? क्लासिफिकेशन इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जो बोरोड फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होंगे इनकी कॉस्ट तो आपको पे करनी पड़ेगी, ये बात तो पक्की है। इनकी कॉस्ट के लिए आपको अपनी जेब ढीली करनी पड़ेगी, अपनी जेब से पैसे निकालने पड़ेंगे, और जिनसे आप ये फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन लेके आए हैं आपको उनको इन फैक्टर प्रोडक्शन की कॉस्ट भी पे करनी पड़ेगी। तो ऐसे जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं जिनकी ओनरशिप एंटरप्रेन्योर के पास में नहीं होती, जिन फैक्टर प्रोडक्शन की कॉस्ट एंटरप्रेन्योर को अपनी जेब से पे करनी पड़ती है क्योंकि ये बोरोड फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है, ऐसी कॉस्ट को या ऐसी cost of factor of production को हम लोग कहते हैं एक्सप्लिसिट कॉस्ट।
Explicit cost. लेकिन जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन एंटरप्रेन्योर के खुद के हैं, जिनके लिए हमको किसी बाहर वालों को पेमेंट करने की जरूरत नहीं है, जिनके लिए हम किसी बाहर वालों को कोई पैसे नहीं देते, ठीक, तो ऐसी Cost, ऐसी Cost और उन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की Cost जो कि एंटरप्रेन्योर के खुद के self owned factor of production है, इनकी भी अपनी एक Cost होती है, इसको कहते हैं हम लोग इम्प्लिसिट Cost. सर किसी को तो पैसे देने नहीं पड़ रहे, फिर आप क्यों कह रहे हो कि इनकी भी Cost होती है? देखो दोस्त, अगर मान लो मैं एक बिजनेसमैन हूं, तो मैं अपनी एंटरप्रेन्योरशिप स्किल को, अपनी एंटरप्रेन्योरशिप कैपेसिटी को, कैपेबिलिटी को अपने बिजनेस के अंदर यूज कर रहा हूं। अगर मैं अपना बिजनेस ना करता तो मैं क्या करता? मैं कहीं ना कहीं जाके नौकरी करता, कहीं ना कहीं जाके नौकरी करता तो अपनी इन्हीं एंटरप्रेन्योरशिप स्किल को, अपनी इन्हीं एंटरप्रेन्योरशिप कैपेसिटी को कहीं और यूटिलाइज करता, वहां से मुझे सैलरी मिलती। तो अल्टीमेटली क्योंकि मैं अपने बिजनेस के अंदर अपनी एंटरप्रेन्योरशिप स्किल को खुद यूटिलाइज कर रहा हूं, इसके कारण मुझे बाहर से जो सैलरी की इनकम आ सकती थी अब वो नहीं आएगी। तो अल्टीमेटली जो इनकम आ सकती थी अब वो नहीं आएगी, तो ये भी तो अपने आप में Cost हो गई। जो कमा सकते थे अब नहीं कमा पाओगे, तो ये अल्टीमेटली आपके लिए क्या हो जाती है, Cost. वैसे ही मैंने अपनी बिजनेस के अंदर कैपिटल की इन्वेस्टमेंट करी। अब अगर मैं अपने पैसे अपने बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट नहीं करता तो बैंक में जाके एफडी बनाता कम से कम। अरे एफडी नहीं बनाता तो सबसे सेफ इन्वेस्टमेंट के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बॉन्ड खरीद लेता। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बॉन्ड खरीद के अगर मैं वहां पर अपना इन्वेस्टमेंट कर देता तो बिना रिस्क के कुछ ना कुछ तो मिनिमम रेट ऑफ रिटर्न आता कि नहीं आता, कुछ ना कुछ तो इंटरेस्ट आता। लेकिन क्योंकि मैंने अपने पैसे अपने बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट कर दिए तो अब मुझे यहां पर वो रिटर्न नहीं आएगा। हो सकता है कि मैं चलो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बॉन्ड ना खरीदता तो मैं बैंक के अंदर एफडी बना लेता, वहां से इंटरेस्ट की इनकम आ सकती थी, लेकिन अब वो इंटरेस्ट की इनकम नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि मैंने अपना इन्वेस्टमेंट तो अपने बिजनेस के अंदर कर दिया। हो सकता है मैं स्टॉक मार्केट के अंदर जाके किसी कंपनी के शेयर खरीद के वहां के इन्वेस्टमेंट कर देता, अब वहां से मुझे डिविडेंड की इनकम आ सकती थी, अब वो इनकम मुझे नहीं आएगी। तो ऐसी कंडीशन में जहां पर आप अपने खुद के self owned factor of production को ऑल्टरनेटिवली यूज, ऑल्टरनेटिव यूज करके, ऑल्टरनेटिवली इसको एम्प्लॉय करके जहां से आप इनकम कमा सकते थे, अब वो इनकम आपके पास में नहीं आएगी। तो क्योंकि ये इनकम कमाने की अपॉर्चुनिटी या पॉसिबिलिटी थी जो कि अब आपके पास में नहीं आने वाली, तो ये भी हमारे लिए Cost बन जाती है, जिसको कई बार आप शायद अपॉर्चुनिटी Cost भी कहते थे। तो ये opportunity cost, opportunity cost of self owned factor of production is known as your implicit cost. तो सर इसमें अकाउंटिंग और Economics वो भी आएगा बीच में, टेंशन मत लो। ये दो चीज समझ में आई। अगर आपके factor of production self owned factor of production है तो उनकी भी अपनी एक रीजनेबल Cost हो सकती है। अगर उनको भी कहीं ऑल्टरनेटिव एम्प्लॉय किया जाता, उनको ऑल्टरनेटिव यूज किया जाता तो वहां से कुछ इनकम आ सकती थी। लेकिन क्योंकि हम इन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को अपने बिजनेस में खुद यूज कर रहे हैं, इसलिए वो ऑल्टरनेटिव इनकम आपको नहीं आएगी। इसको हम लोग कहते हैं यहां पर इम्प्लिसिट Cost.
इंप्लिसिट Cost का सबसे बढ़िया एग्जांपल हो सकता है कि एक बिजनेसमैन ने अपने बिजनेस के अंदर जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट कर रखी है, उस कैपिटल इन्वेस्टमेंट का जो एक नॉर्मल रिटर्न उसको मिल सकता था, नॉर्मल प्रॉफिट कम से कम वो जो कमा सकता था, अब वो नहीं कमा पाएगा। तो normal profit on the capital investment into the business is your implicit cost. दूसरा, एक बिजनेसमैन अपनी जो खुद की सर्विसेज अपनी बिजनेसेस को देता है, वो सर्विसेज कहीं और देके सैलरी की इनकम कमा सकता था, लेकिन अब वो नहीं आएगी। तो the monetary value of the sacrifices made for the conducting of business is known as your opportunity cost और the implicit Cost. तो self owned factor of production की Cost को हम लोग कहते हैं दोस्त implicit cost. The cost of self-owned factor production is known as implicit cost, but the cost of borrowed factor of production is known as explicit cost. Borrowed factor of production इसीलिए क्योंकि सारे के सारे फैक्टर प्रोडक्शन का मालिक एंटरप्रेन्योर हो ऐसा हर बार जरूरी नहीं होता। सर हर बार क्यों? ये तो कभी जरूरी नहीं होगा। क्यों? मेरे को देखो, मैं भी एक एंटरप्रेन्योर हूं। देखो, मैं अपने लाइव क्लासेस स्टूडेंट्स को प्रोवाइड कर रहा हूं। लाइव क्लासेस स्टूडेंट के अंदर स्टूडेंट को प्रोवाइड कर रहा हूं, तो सबसे पहले तो नेचर ने मुझे कुछ फ्री गिफ्ट दे रखे हैं। नेट, नेचर ने मुझे फ्री में पानी दे रखा है, फ्री में हवा दे रखी है, तो अल्टीमेटली मैं फ्री में यूज कर रहा हूं इनको। इसके लिए मुझे किसी को Cost नहीं पे करनी पड़ रही। सर लेबर, लेबर का काम मैं खुद कर रहा हूं, मेंटल एफर्ट मैं खुद लगा रहा हूं, फिजिकल एफर्ट मैं खुद लगा रहा हूं, मुझे और किसी की जरूरत ही नहीं है। तो ultimately labour itself is the factor production which is owned by me itself. तो अल्टीमेटली वेजेस भी मेरे लिए क्या हो गई, इंप्लिसिट Cost. सर कैपिटल, भाई ये पूरी की पूरे रिकॉर्डिंग करने का और ये पूरा का पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रखा है, इसके अंदर पूरा इन्वेस्टमेंट मैंने खुद कर रखा है, मैंने अपने ही पैसे बिजनेस के अंदर लगा रखे हैं। जितना भी आइटम दिख रहा है यहाँ पर स्टूडियो के अंदर, स्टूडियो के बाहर, जो भी हो जैसा भी हो, अल्टीमेटली पूरा इन्वेस्टमेंट तो मेरा ही है यहाँ पर। तब इस कंडीशन में ये क्या हो गई मेरे लिए, कैपिटल भी मेरी खुद की है, इसका मालिक भी मैं खुद हूं, तो अल्टीमेटली ये भी मेरे लिए सेल्फ ओन्ड फैक्टर प्रोडक्शन है। उसके बाद एंटरप्रेन्योरशिप, बिजनेस को मैनेज मैं खुद ही कर रहा हूं। अब बिजनेस को अगर मैं खुद मैनेज कर रहा हूं तो ultimately I am also holding the entrepreneurship factor of production. तो अल्टीमेटली मुझे तो कुल मिला के जितनी Cost है सारी की सारी सेल्फ ओन्ड फैक्टर प्रोडक्शन की है। हाँ, लेकिन अगर मैं कह दूं कि मेरे अलावा भी मेरे ऑफिस के अंदर तीन, चार या पांच एम्प्लॉय काम करते हैं, तो उन एम्प्लॉइज का जो फिजिकल एफर्ट है वो फिजिकल एफर्ट अब मेरे लिए बोरोड फैक्टर प्रोडक्शन है, क्योंकि मैं उनका मालिक नहीं हूं, मैं उनका एम्प्लॉयर हूं वहां तक ठीक है, लेकिन मैं उनका मालिक नहीं हूं, मैं उनसे उनकी सर्विसेज लेता हूं और उसकी अगेंस्ट में उनको सैलरी पे करता हूं। तो अब ये सैलरी मैं जो अपने ऑफिस स्टाफ को पे कर रहा हूं वो मेरे लिए क्या हो जाती है, एक्सप्लिसिट Cost हो जाती है। तो cost of self owned factor production is known as implicit cost, but the cost of borrowed factor of production is known as explicit cost. अब सवाल आता है कि सर <clears throat> Economics Cost और अकाउंटिंग Cost में क्या डिफरेंस है? तो इसकी क्लासिफिकेशन होती है दूसरे नंबर पे on the basis of subject matter, on the basis of subject matter.
सब्जेक्ट मैटर के बेसिस पर देखा जाए तो मेरी Cost दो हिस्सों में बढ़ जाती है। एक होती है इसके अंदर अकाउंटिंग Cost, अकाउंटिंग Cost, और दूसरी होती है इसके अंदर इकोनॉमिक Cost, इकोनॉमिक Cost. सुनो, अब अकाउंटेंसी के अंदर अकाउंट्स की बुक मेंटेन करनी थी, तो अकाउंट्स की बुक मेंटेन करने के लिए और मैचिंग कंसेप्ट को पूरा करने के लिए कि भाई हम एक अकाउंटिंग पीरियड की इनकम को एक्सपेंसेस से कंपेयर करेंगे और अपना प्रॉफिट या लॉस निकालेंगे, उसके लिए एक्सपेंसेस रिकॉर्ड करने थे। तो उन्होंने कहा एक्सपेंसेस रिकॉर्ड करने के लिए कौन से एक्सपेंसेस रिकॉर्ड करें? उन्होंने कहा कि यार एक्सपेंसेस की सबसे बढ़िया क्लासिफिकेशन देखनी है, एक्सपेंसेस या Cost को समझना है तो Economics से पूछो। Economics ने कहा देखो भाई मेरे हिसाब से तो दो Cost होती है, कौन कौन सी? अगर फैक्टर प्रोडक्शन आपके बिजनेस के मालिकों के खुद के हैं तो वो सेल्फ ओन्ड फैक्टर प्रोडक्शन है, उनकी Cost है। आपके अगर खुद के फैक्टर प्रोडक्शन है, self owned factor of production है, तो self owned factor of production की Cost है इंप्लिसिट Cost, इंप्लिसिट Cost. लेकिन अगर आपके फैक्टर प्रोडक्शन खुद के नहीं है, if you are not the owner of factor production, तब उस कंडीशन में आप इन फैक्टर प्रोडक्शन को बाहर से बोरो करके लाते हैं, किराए पे लेते हैं, उसके अगेंस्ट में आप उनको अलग से Cost पे करते हैं। ऐसी Cost को हम लोग कहते हैं एक्सप्लिसिट Cost, एक्सप्लिसिट Cost. तो एक्सप्लिसिट Cost वो Cost है जिसके लिए आपको एक्चुअली पेमेंट करनी पड़ती है, लेकिन इंप्लिसिट Cost के लिए आपको एक्चुअल पेमेंट नहीं करनी पड़ती। ये एक रीजनेबल Cost होती है उन फैक्टर प्रोडक्शन की जिनको ऑल्टरनेटिव एम्प्लॉय किया जाए तो वहां से कुछ ना कुछ इनकम आ सकती थी, लेकिन क्योंकि इन फैक्टर प्रोडक्शन को आपने अपने बिजनेस के अंदर यूज कर लिया, इसलिए ऑल्टरनेटिव इनकम आपको आ नहीं पाएगी। इसी को हम कहते हैं इंप्लिसिट Cost. अब अकाउंटिंग को विचार करना था कि वो अपनी अकाउंट्स की बुक में कौन सी Cost रिकॉर्ड करे, whether they should record the implicit cost only और they should record the explicit cost only और they should record implicit as well as explicit cost. तो अकाउंटिंग ने कहा कि हम इंप्लिसिट Cost को अकाउंट की बुक में रिकॉर्ड नहीं करेंगे, हम अपनी अकाउंट की बुक में रिकॉर्ड करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ एक्सप्लिसिट Cost को रिकॉर्ड करेंगे। सर ऐसा क्यों? अकाउंटिंग को एक्सप्लिसिट Cost को ही रिकॉर्ड करने में इंटरेस्ट क्यों है? इंटरेस्ट इसीलिए है क्योंकि इंप्लिसिट Cost आपकी ऑल्टरनेटिव एम्प्लॉयमेंट ऑफ फंड या इकोनॉमिक रिसोर्सेज से आती। यानी कुल मिला के मोटे मोटे तौर पे देखा जाए तो इंप्लिसिट Cost अपने आप में एक सब्जेक्टिव अप्रोच है। सब्जेक्टिव अप्रोच इसीलिए है क्योंकि दो मिनट के लिए आराम से आंख बंद करके सोच के देखो, तुम्हारे पास पांच लाख रुपए हैं, तुमने कहा मैं अपने पांच लाख रुपए को अपने बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट करके अपना खुद का बिजनेस करूंगा। मैंने कहा देख तू अपने पांच लाख रुपए को कहीं और ऑल्टरनेटिव इन्वेस्ट करके वहां से भी एक रीजनेबल इनकम कमा सकता है।
आपने कहा ठीक है, अब ये रीजनेबल इनकम मैं कितनी कमाऊं? अब मैं सोच में पड़ गया, अगर मैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बॉन्ड के अंदर अपने पांच लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट करूं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मुझे सिक्स परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट देगी, तो पांच लाख रुपए का सिक्स परसेंट, तो कुल मिला के मेरे लिए एक ऑल्टरनेटिव इनकम हो सकती है सिक्स परसेंट। क्यों ना मैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बॉन्ड के अंदर इन्वेस्टमेंट करने की बजाय बैंक के अंदर एफडी में इन्वेस्टमेंट करूं तो बैंक वाले मुझे इंटरेस्ट देंगे एट परसेंट। क्यों ना मैं इन पैसों को मार्केट में, स्टॉक मार्केट में जाके कंपनीज के डिबेंचर के अंदर इन्वेस्टमेंट करूं तो वहां से इनकम आएगी फिर दस से लेके बारह परसेंट तक। क्यों ना मैं इस अपने इन्वेस्टमेंट को किसी कंपनी के शेयर्स, इक्विटी शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करूं तो फिर वहां से मुझे इनकम आ सकती है पंद्रह परसेंट से लेके बीस परसेंट तक। तो अब मेरा सवाल यह है कि अगर मुझे अकाउंटिंग की बुक में इंप्लिसिट Cost में रिकॉर्ड करना हो तो मुझे एक reasonable return on the capital investment record करना है। अब मैं रीजनेबल रिटर्न कितना मानूं, सिक्स परसेंट की, एट परसेंट की, टेन परसेंट की, सिक्सटीन परसेंट कितना मानूं? जितने आदमियों से पूछोगे उतने अलग-अलग लोग आपको अपना अलग-अलग ओपिनियन देंगे। आप किसी से पूछोगे जो बिल्कुल भी रिस्क नहीं ले सकता वो कहेगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट कर, छह परसेंट, साढ़े छह परसेंट की रिटर्न तो मिल जाएगी। तो रीजनेबल रिटर्न कितना हो सकता है? रीजनेबल रिटर्न हो सकता है दोस्त, यहां पर रीजनेबल रिटर्न हो सकता है फिर सिक्स परसेंट। अगर आप किसी और से पूछोगे कि भाई मैं, मेरे पास में पांच लाख रुपए हैं, इसकी ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट की इनकम कितनी हो सकती है, अगर वो बैंक के अंदर एफडी बनाने में ज्यादा इंटरेस्टेड होता तो वो कहेगा कि एक काम कर, बैंक के अंदर एफडी बना दे, तेरे को रीजनेबल रिटर्न एट परसेंट मिल जाएगा। तो इंप्लिसिट Cost अपने आप में एक सब्जेक्टिव अप्रोच होती है। सब्जेक्टिव अप्रोच इसीलिए होती है क्योंकि इसकी अलग-अलग समय पे अलग-अलग वैल्यूएशन हो सकती है। अब अकाउंटिंग को डर लगने लगा, उन्होंने कहा कि भाई ये अपने आप में एक सब्जेक्टिव अप्रोच है, इंप्लिसिट Cost जितने लोगों से पूछने जाओगे उतने लोग अपनी अलग-अलग बताएंगे, और क्योंकि कल को अगर इंप्लिसिट Cost हमने अपनी अकाउंटिंग के अंदर रिकॉर्ड कर दी तो इस Cost या इस एक्सपेंसेस के रिकॉर्ड करने के ऊपर उंगलियां उठ सकती है। मैं अगर इंप्लिसिट Cost सिक्स परसेंट रिकॉर्ड करूंगा तो हो सकता है कि जो अथॉरिटीज हैं जो मेरी अकाउंट की बुक को चेक करो कहेंगे कि नहीं आपको अपनी इंप्लिसिट Cost कम से कम बारह परसेंट रिकॉर्ड करनी चाहिए थी, तो गलती हो जाएगी। तो अकाउंटिंग ने कहा कि कोई भी हमारे रिकॉर्ड के ऊपर उंगली ना उठाए। अकाउंटिंग का एक प्रिंसिपल है ऑब्जेक्टिविटी प्रिंसिपल। ऑब्जेक्टिविटी प्रिंसिपल ये कहता है कि आपको वही income, expenses, asset, liability, capital वगैरह रिकॉर्ड करनी चाहिए जिसकी एक कंफर्म वैल्यू हो, up to the reasonable degree of certainty. कहीं ना कहीं आपको इसकी एक कंफर्म वैल्यू हो, आप उसी वैल्यू को अपनी अकाउंट की बुक में रिकॉर्ड करो। यानी अब हंड्रेड परसेंट तो मॉनेटरी वैल्यू कभी कंफर्म नहीं हो सकती है, तो अकाउंटिंग को भी समझ में आता है। लेकिन अकाउंटिंग कहती है क्योंकि हम ऐसी वैल्यू को अपनी अकाउंट की बुक में रिकॉर्ड नहीं करना चाहते जिसके ऊपर कल को डाउट क्रिएट हो सकता है, जो सस्पिशियस क्रिएट कर सकता है, सस्पिशन क्रिएट कर सकता है, तो अकाउंटिंग ने कहा इससे बचने का एक ही तरीका है कि हम अपनी अकाउंट की बुक में इंप्लिसिट Cost को रिकॉर्ड नहीं करेंगे। अब एक्सप्लिसिट Cost अपने आप में ऑब्जेक्टिव है। सर ये ऑब्जेक्टिव Cost क्यों है? ऑब्जेक्टिव Cost इसीलिए है क्योंकि असल में इतने पैसे मैं खर्च कर रहा हूं, इतने पैसे अगर मैं खर्च कर रहा हूं और अगर मैं कहता हूं कि मैंने अपने एम्प्लॉय को पांच लाख रुपए की सैलरी पे की है तो कोई इस पे उंगली नहीं उठा सकता।
क्यों नहीं उठा सकता? क्योंकि मैंने एम्प्लॉय से सर्विसेज ली हैं, उनका पेरोल बना, उनका रजिस्टर मेंटेन हुआ, उनकी अटेंडेंस लगी, उनके बीच में, उनके और हमारे बीच में सैलरी डिसाइड हुई, उसी के हिसाब से तो हम सैलरी पे कर रहे हैं। इसका मतलब we are having the confirm documentary evidence related to the payment of salary. तो ये अपने आप में एक ऑब्जेक्टिव वैल्यू है जिसके ऊपर कोई उंगली नहीं उठा सकता। तो एक्सप्लिसिट Cost क्योंकि हम एक्चुअली पे करते हैं इसीलिए ये एक ऑब्जेक्टिव वैल्यू होती है और अकाउंटिंग को ऑब्जेक्टिव वैल्यू रिकॉर्ड करने में कोई तकलीफ नहीं है, बस अकाउंटिंग अपने ऊपर उंगली नहीं उठते हुए देखना चाहती, इसलिए उसने कहा कि उंगली उठने का कारण बन सकता है इंप्लिसिट Cost, तो अकाउंट की बुक में इंप्लिसिट Cost को रिकॉर्ड ही मत करो। हमको तो वैसे भी रिपोर्ट करना है, तो रिपोर्ट करने के लिए हम सिर्फ और सिर्फ एक्सप्लिसिट Cost रिकॉर्ड करेंगे और अपनी टोटल इनकम में से, टोटल रेवेन्यू में से एक्सप्लिसिट Cost को माइनस करके अपना प्रॉफिट निकाल लिया करेंगे, जिसको आप कहते थे अकाउंटिंग प्रॉफिट। देखो अब अकाउंटिंग ने क्या किया, अकाउंटिंग ने कहा कि हम अपना पहले टोटल रेवेन्यू कैलकुलेट करेंगे, टोटल रेवेन्यू कैलकुलेट करेंगे, इसमें से टोटल एक्सपेंसेस माइनस करेंगे और टोटल एक्सपेंसेस का मतलब यहां पर क्या है, टोटल एक्सप्लिसिट Cost. हम यहां से टोटल एक्सप्लिसिट Cost को माइनस करेंगे तो अल्टीमेटली क्या निकल आएगा, अकाउंटिंग प्रॉफिट निकल आएगा और यही अकाउंटिंग प्रॉफिट हम दुनिया को रिपोर्ट करेंगे। अब Economics की जब बात आई तो Economics का ऑब्जेक्टिव, अकाउंटिंग का ऑब्जेक्टिव यहां पे था रिपोर्टिंग का, कि हमने साल भर में क्या कमाया या क्या गवाया, उनको तो रिपोर्ट करना था, तो रिपोर्ट करने के लिए उन्होंने सिर्फ एक्सप्लिसिट Cost को रिपोर्ट, रिपोर्ट करने का डिसाइड कर लिया। लेकिन जब Economics की नंबर आया तो Economics के अंदर बेसिक ऑब्जेक्टिव है डिसीजन मेकिंग का, डिसीजन मेकिंग। आज भी हम Economics की सारी थ्योरी, सारे लॉज वगैरह जो भी हम एनालाइज करते हैं उसके पीछे का बेसिक रीजन होता है डिसीजन मेकिंग। अब Economics के अंदर बेसिक है डिसीजन मेकिंग, तो उन्होंने कहा डिसीजन मेकिंग लेते समय तो हमें बहुत सारी चीजें कंसीडर करनी है। सर मतलब अगर हमारे पास में कैपिटल एम्प्लॉय, हमारे पास में कैपिटल है, तो इस कैपिटल को अगर हम पहले ऑल्टरनेटिव में इन्वेस्ट करेंगे तो कितना कमाएंगे, दूसरे ऑल्टरनेटिव में इन्वेस्ट करेंगे तो कितना कमाएंगे, तीसरे ऑल्टरनेटिव में इन्वेस्ट करेंगे तो कितना कमाएंगे, चौथे ऑल्टरनेटिव में इन्वेस्ट करेंगे तो कितना कमाएंगे। पहली प्रॉब्लम, पहली प्रॉब्लम क्या आ गई? पहली प्रॉब्लम तो दोस्त आपकी Economics से ही आ गई। लियोनेल रॉबिन्सन साहब ने आपको Economics की डेफिनेशन दी थी, economics is the neutral between the ends. Economics, इसको इन्होंने न्यूट्रल कहा था, किसके बीच में? दो एंड्स के बीच में। दो एंड्स में क्या था? एक एंड में था अनलिमिटेड वांट्स, अनलिमिटेड वांट्स, और दूसरे एंड में क्या था? Scarce resources, scarce resources. Scarce resources में मैं यहां पे ले लेता हूं फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन। मेरे पास में फैक्टर प्रोडक्शन लिमिटेड है, लिमिटेड लैंड है, लिमिटेड लेबर है, लिमिटेड कैपिटल है, लिमिटेड एंटरप्रेन्योरशिप एबिलिटी है, लेकिन मेरे पास में बहुत सारे ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस हैं। यानी वांट्स, वांट्स की जगह यहां पर क्या हो गई? Investment option, investment ऑप्शन। मेरे पास में कई डिफरेंट इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस हैं, लेकिन फैक्टर प्रोडक्शन मेरे पास में लिमिटेड है। अब लिमिटेड फैक्टर प्रोडक्शन को हर एक ऑप्शन में या हर एक अल्टरनेटिव में तो इन्वेस्ट कर नहीं सकता। तो अब मुझे यहाँ पे एक प्रॉब्लम होती है, यहाँ पर आपने कहा सुना भी था जब आप Economics की डेफिनेशन पढ़ रहे थे, economics is the neutral between the ends. At one end there is unlimited want, at an another end there is scarce resources. Therefore, one has to one there is a problem of choice in the economics. अब आपको यहाँ पे चॉइस करनी पड़ती है, आपको चूज करना पड़ता है कि आप कौन से ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट प्लान में इसका इन्वेस्टमेंट करोगे या आप अपने लिमिटेड रिसोर्सेज को किन ऑल्टरनेटिव्स के अंदर इन्वेस्ट करोगे। In that condition you have to make a choice, you have to make the decision. और डिसीजन लेते समय आप सिर्फ एक्सप्लिसिट Cost को कंसीडर करके डिसीजन नहीं ले सकते। अगर आप डिसीजन ले रहे हो तो डिसीजन लेते समय आपकी मजबूरी है कि आपको एक्सप्लिसिट Cost को तो कंसीडर करना ही पड़ेगा, साइड बाय साइड आपको इंप्लिसिट Cost को भी कंसीडर करना पड़ेगा। इसलिए Economics कहती है कि हम अपनी डिसीजन मेकिंग की प्रोसेस में जब हमारे पास में different alternative resource, different alternative plans होंगे, डिफरेंट ऑल्टरनेटिव ऑप्शंस होंगे, उन डिफरेंट ऑल्टरनेटिव ऑप्शंस में से हम किस ऑप्शंस को चूज करेंगे उसका चॉइस करते समय we will consider explicit cost as well as implicit cost. अब सर Economics ने ऐसा क्यों कहा? Economics ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि अगर आपको डिसीजन लेना है तो डिसीजन के पीछे आपका ऑब्जेक्टिव सिर्फ अकाउंटिंग प्रॉफिट कमाने का नहीं है, डिसीजन के पीछे आपका ऑब्जेक्टिव होना चाहिए इकोनॉमिक प्रॉफिट कमाने का, क्योंकि आप अपनी जो मॉनेटरी वेल्थ है उसको मैक्सिमाइज नहीं करना चाहते, आप अपनी इकोनॉमिक वेल्थ को मैक्सिमाइज करना चाहते। तो इकोनॉमिक वेल्थ को मैक्सिमाइज करने के लिए आपको इकोनॉमिक प्रॉफिट कैलकुलेट करना पड़ेगा, और इकोनॉमिक प्रॉफिट कैलकुलेट करने के लिए आपको अपने टोटल रेवेन्यू में से explicit as well as implicit cost दोनों माइनस करनी पड़ेगी। Only then you will be able to calculate the economic profit. तो अब अकाउंटिंग ने प्रॉफिट कैसे निकाला था? सर अकाउंटिंग ने टोटल रेवेन्यू में से सिर्फ और सिर्फ एक्सप्लिसिट Cost को माइनस कर दिया तो इससे निकल गया था अकाउंटिंग प्रॉफिट। लेकिन Economics क्या करती है? Economics कहती है कि नहीं, हम अपने टोटल रेवेन्यू में से हम अपने टोटल रेवेन्यू में से एक्सप्लिसिट Cost और इंप्लिसिट Cost दोनों को माइनस करेंगे। अब जो कैलकुलेट होगा इसको हम कहेंगे इकोनॉमिक प्रॉफिट। तो यहां पर मुद्दा इकोनॉमिक प्रॉफिट निकालने का है और इकोनॉमिक प्रॉफिट निकालने के लिए आपको दोनों Cost एक साथ कंसीडर करनी पड़ेगी, इसलिए Economics इंप्लिसिट Cost और एक्सप्लिसिट Cost दोनों को रिकॉर्ड करती है। तो ये डिफरेंस है आपकी अकाउंटिंग Cost में और आपकी इंप्लिसिट इकोनॉमिक Cost में। कभी भी आपने अकाउंटिंग Cost में याद करो दो मिनट के लिए, इतने साल से तुम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बना रहे हो दोस्त, आपके पता नहीं कितने पेन और उनकी कितनी इंक घिस चुकी है, कितने रजिस्टर भर चुके तुम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट बनाते बनाते। एक बात बताओ, कभी रेंट का एक्सपेंस रिकॉर्ड किया? हाँ सर बिल्कुल रिकॉर्ड किया हमने। मैंने कहा ठीक है, लेकिन अगर वही बिल्डिंग वही प्रेमाइस आपका खुद का हो तो फिर आप क्या रेंट की अपॉर्चुनिटी Cost रिकॉर्ड करते थे? नहीं सर, फिर हम नहीं करते थे। क्यों नहीं करते थे? क्यों? उस बिल्डिंग को कहीं किराए पे देते तो वहां से भी तो रेंट की इनकम आ सकती थी।
लेकिन क्योंकि आप उस बिल्डिंग को, अपनी खुद की बिल्डिंग को अपने बिजनेस में यूज कर रहे हैं, तो अब वो रेंट की इनकम तो आपको आएगी नहीं। तो क्या डिसीजन मेकिंग के लिए आपको ये कंसीडर नहीं करना चाहिए कि मैं अपनी ही बिल्डिंग में अपना बिजनेस कंटिन्यू करूं कि अपनी बिल्डिंग किसी और को किराए पे दे दूं और मैं अपना किसी और की बिल्डिंग में जाके अपना बिजनेस कंटिन्यू करूं? डिसीजन मेकिंग के समय तो आप बराबर दिमाग लगाते हो। डिसीजन मेकिंग के समय तो आप ये भी सोच लेते हो कि मैं अपना खुद का मकान खरीदूं कि किराए के मकान में रहूं, फिर तो आप बड़ा दिमाग लगाते हो। आप खुद अपना, अब लोग, कई लोग ऐसे हैं जो अपनी जिंदगी काट देते हैं, खुद का मकान नहीं खरीदते। क्यों नहीं खरीदते? क्योंकि उनका कैलकुलेशन बड़ा सिंपल होता है। वो कहते हैं कि आज अगर मकान खरीदने जाऊंगा तो एक करोड़ रुपए खर्च करूंगा, यही एक करोड़ रुपए अगर मैं बैंक के अंदर एफडी बनाऊं तो बैंक वाले कम से कम साल भर का एट परसेंट तो इंटरेस्ट देंगे। एक करोड़ का आठ परसेंट इंटरेस्ट हो गया आठ लाख रुपए। आठ लाख रुपए में से अगर मैं गवर्नमेंट का बीस तीस परसेंट का टैक्स भी काट दूं, ढाई लाख रुपए का टैक्स भी माइनस कर दूं, तब भी मेरे पास में नेट इनकम फ्रॉम रेंट कितनी, sorry net income from interest कितनी आएगी, फाइव पॉइंट फाइव लाख रुपीस। तो क्यों ना मैं एक काम करूं, दस हजार रुपए, पंद्रह हजार रुपए, बीस हजार रुपए महीने के किराए का मकान लेता हूं। एक महीने का किराया कितना दिया मैंने, बीस हजार रुपए। साल भर का किराया कितना दिया मैंने, two point five lakh, two point four lakh rupees, दो लाख चालीस हजार रुपए। तो अल्टीमेटली बैंक से इंटरेस्ट आया after deducting tax five point five lakh rupees, लेकिन आपने रेंट कितना पे किया, टू पॉइंट फोर लाख रुपीस। तब भी तो दोस्त थ्री पॉइंट वन लाख रुपीस के आप प्रॉफिट में हो। तो लोगों का एक कैलकुलेशन होता है, वो अपनी अपॉर्चुनिटी Cost को कंसीडर करते हैं, कंसीडर करने के बाद कहते हैं कि नहीं, मकान खरीदना और बनाना बेवकूफी है, किराए के मकान में रहो ज्यादा अच्छा है। लेकिन कुछ लोग ये कहते हैं कि यार एक पुश्तों से पुरानी जमीन पड़ी हुई है, उसकी कोई ऑल्टरनेटिव इनकम तो आ नहीं रही, ना तो जमीन हम किसी को किराए पे दे सकते हैं, ना तो हम किसी का कुछ कर सकते हैं, उसका कोई ऑल्टरनेटिव ऑप्शन ही नहीं है। तो उन्होंने कहा एक काम करो, क्यों किराया भरना, जमीन अपने पास में है ही, पांच दस लाख बीस लाख रुपए खर्चा करो, मकान बनाओ, बात खत्म। तो ऐसी कंडीशन में जब डिसीजन लेना होता है तब आप अपने दिल से पूछो, अपने आप से पूछो, क्या आप इंप्लिसिट Cost को कंसीडर नहीं करते? बिल्कुल करते हैं। क्यों करते हो? क्योंकि वहां पर आप इकोनॉमिक प्रॉफिट निकाल रहे होते हैं। You are not suppose to calculate the accounting profit. So that is the basic difference between the economic profit and accounting profit. ठीक, या अकाउंटिंग प्रॉफिट कैसे निकलेगा? अकाउंटिंग प्रॉफिट सिर्फ और सिर्फ आपके टोटल रेवेन्यू में से एक्सप्लिसिट Cost को माइनस करके आपका अकाउंटिंग प्रॉफिट निकलेगा। लेकिन इकोनॉमिक प्रॉफिट कैसे निकलेगा? इकोनॉमिक प्रॉफिट आपके टोटल रेवेन्यू में से एक्सप्लिसिट Cost, इंप्लिसिट Cost दोनों को माइनस करने के बाद निकलेगा। ये होगा आपका इकोनॉमिक प्रॉफिट। दोनों में से क्या ज्यादा होगा? सर डेफिनेटली अकाउंटिंग प्रॉफिट ज्यादा होगा। यानी अक्सर अगर आप रिलेशनशिप देखोगे तो आपको हमेशा और हमेशा अकाउंटिंग प्रॉफिट इकोनॉमिक प्रॉफिट से ज्यादा ही मिलेगा। क्यों ज्यादा मिलेगा? क्योंकि इकोनॉमिक प्रॉफिट में आप इंप्लिसिट Cost को एडिशनली माइनस करते हैं और एडिशनली माइनस करने के चक्कर में आपका इकोनॉमिक प्रॉफिट थोड़ा सा कम हो जाता है। So that is the difference between the economic cost and the accounting cost. इसके बाद आगे चलते हैं। On the basis of subject matter discuss करने के बाद अगला जो हमारा बेसिक क्राइटेरिया है जहां पर हम अपनी Cost को आइडेंटिफाई करते हैं या क्लासिफाई करते हैं, वो है यहां पर <clears throat> on the nature of expenditure. हालांकि ये डिस्कशन हमारा हो चुका है, फिर भी on the nature of expenditure.
On the nature of expenditure, on the nature of expenditure एक जो Cost होती है उसको कहते हैं हम लोग total outlay cost, total outlay cost. और दूसरा एक होती है यहां पर अपॉर्चुनिटी Cost, अभी अभी सुन रखा है अपॉर्चुनिटी Cost. कुल मिला के आप अपने गुड्स एंड सर्विसेज के प्रोडक्शन करने में, बिजनेस को चलाने में, बिजनेस को कंटिन्यू करने में जो भी पैसे आप खर्च कर रहे हैं out of pocket cost, outlay cost को कई बार हम लोग कहते हैं और आउट ऑफ पॉकेट Cost. आपको कुछ पैसे अपनी जेब से खर्च करने पड़ते हैं, इसको कहते हैं हम लोग आउट ऑफ पॉकेट Cost. जिसको आप अभी तक एक्सप्लिसिट Cost कह रहे थे उसका दूसरा नाम है टोटल आउटले Cost. लेकिन जो फैक्टर प्रोडक्शन आपके खुद के हैं या जो फैक्टर प्रोडक्शन आपके पास में है, जिन फैक्टर प्रोडक्शन को आप यूज कर रहे हैं उनकी भी एक ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट इनकम आ सकती है, ऑल्टरनेटिव एम्प्लॉयमेंट इनकम आ सकती है। आप अपने खुद के लेबर को अपने बिजनेस में यूज करने की बजाय कहीं जाके नौकरी करोगे तो सैलरी की इनकम आ सकती है, लेकिन खुद का बिजनेस करोगे तो फिर सैलरी की इनकम नहीं आएगी। आप अपने कैपिटल को अपने बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट ना करके बैंकों के अंदर या स्टॉक मार्केट के अंदर या कहीं और इन्वेस्ट करके आप कुछ ना कुछ यहां पर पैसे कमा सकते थे। पैसे का अब वो क्योंकि आपने अपना इन्वेस्टमेंट अपने बिजनेस के अंदर कर दिया, इसलिए ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट से आपको इनकम नहीं आ पाएगी। तो ऐसी जो इनकम होती है उसको, ऐसी जो इनकम अब जो आपको नहीं आ पाएगी इसको कहते हैं हम लोग अपॉर्चुनिटी Cost. तो अपॉर्चुनिटी Cost को अगर डिफाइन करना है तो बहुत बढ़िया तरीका है, Cost ऑफ अपॉर्चुनिटी लॉस्ट। जो अपॉर्चुनिटी आपके पास थी, Cost ऑफ अपॉर्चुनिटी लॉस्ट, जो अपॉर्चुनिटी आपके पास थी पैसे कमाने की, आपने उस अपॉर्चुनिटी को छोड़ दिया, आपने उस अपॉर्चुनिटी को जाने दिया और आपने कोई दूसरा डिफरेंट ऑल्टरनेटिव यूज किया है, इसको हम लोग कहते हैं अपॉर्चुनिटी Cost. दोनों के बीच में अगर डिफरेंस देखना हो तो आउटले Cost के अंदर कहीं ना कहीं आपको किसी ना किसी पॉइंट पे पैसे खर्च करने पड़ते हैं। तो यहां पर अगर पहले डिफरेंस की बात की जाए तो इसके अंदर involve financial expenditure, financial expense of fund, does not involve, does not involve, involve financial expenditure of fund. दूसरा डिफरेंस इसके अंदर ये हो सकता है recorded in accounting, recorded in books of account, और यहां पर हो सकता है does not recorded in books of account, does not recorded in books of account. So that is the difference between the total outlay cost, जिसको हम लोग कई बार कहते हैं आउट ऑफ पॉकेट Cost, और दूसरा है यहाँ पर opportunity cost, the cost of opportunity loss, जो आपके पास में नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव है या नेक्स्ट बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, उस अपॉर्चुनिटी के अंदर आप अल्टीमेटली इन्वेस्टमेंट नहीं करते, आप कोई और बेहतर उससे सबसे बढ़िया अपॉर्चुनिटी के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो वहां से तो जो इनकम आती है वो तो है ही आपकी, लेकिन जो नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव था जिसके अंदर आप इन्वेस्टमेंट करके भी कुछ इनकम कमा सकते थे, अब नहीं कमा पाएंगे, इसको हम लोग कहते हैं अपॉर्चुनिटी Cost. याद रखें दोस्त, अपॉर्चुनिटी Cost या इंप्लिसिट Cost कभी भी अकाउंट की बुक में रिकॉर्ड नहीं होती। इसके बाद अगर मैं on the basis of relationship देखूं, on the basis of relationship, on the basis of relationship cost दो तरीके की हो सकती है। एक होती है इसके अंदर डायरेक्ट Cost और दूसरी हो सकती है दोस्त यहां पर इनडायरेक्ट Cost. सर ये क्या है, सुनो, अगर आप कोई भी गुड्स एंड सर्विसेज बनाते हैं, किसी भी तरह का कोई भी गुड्स एंड सर्विसेज, मैं गुड्स एंड सर्विसेज के रिस्पेक्ट में पहले आपको समझा देता हूं। तो मान लेते हैं दोस्त हम चार तरीके के अलग अलग प्रोडक्ट बनाते हैं, product A, product B, product C, product D. अब मैंने खरीदा रॉ मटेरियल, बताओ ये रॉ मटेरियल किसमें यूज होने वाला है? सर हमको क्या पता, आप ही बताओ। मैंने कहा दोस्त ये रॉ मटेरियल जो मैंने खरीदा है प्रोडक्ट ए के अंदर यूज होने वाला है, तो बताओ इस रॉ मटेरियल की Cost मैं किससे रिकवर करूं? सर प्रोडक्ट ए जब बन जाएगा, इसको बना के जब मार्केट में बेचेंगे तो उससे जो सेलिंग प्राइस आएगा उसी सेलिंग प्राइस में से इस पर्टिकुलर रॉ मटेरियल की Cost को हमको रिकवर करना चाहिए। मैंने कहा अब दूसरा खर्चा किया मैंने वेजेस का। सवाल यह है कि मैं वेजेस की Cost किससे रिकवर करूं? सर ये वेजेस पहले बताओ आपने किसके ऊपर खर्च की थी? ये वेजेस मैंने सी नाम के प्रोडक्ट के मैन्युफैक्चरिंग में खर्च की थी, तो सर इसकी Cost सी से रिकवर होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद दोस्त मैंने यहां पर रेंट का एक्सपेंस पे किया। सर रेंट का एक्सपेंस क्यों पे किया? क्योंकि मैंने एक वेयर हाउस किराए पे लिया था। सर ये वेयर हाउस क्यों किराए पे लिया था? क्योंकि मुझे इस वेयर हाउस में डी मटेरियल को स्टोर करना था, इसलिए इस रेंट को, इस रेंट की Cost को मुझे डी मटेरियल की सेलिंग प्राइस से या रेवेन्यू से रिकवर करना चाहिए। इतना ठीक? Yes sir. बेटे मैंने ना एक और नया वाला गोडाउन किराए पे लिया है, ठीक है सर, हमने नया वाला गोडाउन किराए पे लिया है सर, अब इसकी Cost किससे रिकवर करूं? सर इस गोडाउन में क्या स्टोर करोगे ये तो बताओ। दोस्त इस गोडाउन में मैं ए बी सी डी चारों प्रोडक्ट को इसके अंदर स्टोर करूंगा। बड़ा गोडाउन है, अच्छा बड़ा गोडाउन लिया इस बार अपन ने। एक जो सेपरेट गोडाउन है जो डी के लिए था वो तो है ही, उसके अलावा एक अलग से गोडाउन मैंने और लिया है। इस गोडाउन के अंदर मैं ए बी सी डी चारों प्रोडक्ट को स्टोर करूंगा। तो अब इस गोडाउन की रेंट को मैं किससे रिकवर करूं? ए से, बी से, सी के, सी के, डी से। सर अब क्योंकि इस गोडाउन का इस्तेमाल हम product A B C D चारों के लिए कर रहे हैं, तो इसकी जो रेंट की Cost है वो भी हमें चारों प्रोडक्ट से रिकवर करनी चाहिए। इसका मतलब देखो, अब तुमने खुद ही बता दिया what is the meaning of direct cost. क्या इस रॉ मटेरियल की Cost को किसी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट के साथ में डायरेक्टली रिलेट किया जा सकता है? हाँ सर कर सकते हैं। किससे डायरेक्टली रिलेट कर सकते हो? सर ए से हम इसको डायरेक्टली रिलेट कर सकते हैं। अगर आप इस रॉ मटेरियल की Cost को ए के साथ डायरेक्टली रिलेट कर सकते हैं तो फिर ये आपके लिए क्या होगी? Direct cost.
क्या आप इस वेजेस की Cost को किसी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल प्रोडक्ट के साथ में डायरेक्टली रिलेट कर सकते हो? यस सर, बिल्कुल कर सकते हैं। किसके साथ सर? सी के साथ। तो अल्टीमेटली इस वेजेस की Cost को सी के साथ में डायरेक्टली रिलेट किया जा सकता है, इसलिए वेजेस की cost, since the cost of wages can be directly can be the wages cost is directly related to product C, इसलिए ये भी आपके लिए क्या हो गई, डायरेक्ट Cost. क्या इस रेंट की Cost को किसी एक इंडिविजुअल प्रोडक्ट, किसी एक इंडिविजुअल Cost यूनिट, किसी एक इंडिविजुअल डिपार्टमेंट या किसी एक इंडिविजुअल डिवीजन से डायरेक्टली रिलेट किया जा सकता है? Yes sir, it is having the direct relationship with the D. तो अल्टीमेटली ये भी आपकी डायरेक्ट Cost है। लेकिन सवाल ये है, क्या इस गोडाउन की Cost को किसी एक इंडिविजुअल प्रोडक्ट या इंडिविजुअल Cost यूनिट या इंडिविजुअल डिपार्टमेंट या इंडिविजुअल डिवीजन के साथ में डायरेक्टली रिलेट किया जा सकता है? नहीं सर, अब डायरेक्टली रिलेट नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि सर ये खर्चा तो कॉमन खर्चा है, सब पे हो रहा है, सब इसका बेनिफिट ले रहे हैं। तो अगर कोई खर्चा कॉमन खर्चा हो जिसका बेनिफिट सबको मिल रहा हो, तो अल्टीमेटली तो क्योंकि ऐसे खर्चे का किसी भी एक इंडिविजुअल प्रोडक्ट के साथ, किसी एक इंडिविजुअल कमोडिटी के साथ, किसी एक इंडिविजुअल Cost यूनिट के साथ, Cost सेंटर के साथ, Cost डिवीजन के साथ, डिपार्टमेंट के साथ डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं है, इसीलिए हम इसको कहने लगते हैं दोस्त इनडायरेक्ट Cost. सर ये प्रोडक्ट तो बात समझ में आ गई है, जो आप बार बार बोल रहे हो किसी एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के साथ या किसी एक पर्टिकुलर डिवीजन के साथ, इसका क्या मतलब है? मैंने कहा ठीक है ये लो। अभी हमने क्या यूज किए थे, चार प्रोडक्ट। अब मैंने कहा दोस्त मैंने मैंने अपने पूरे बिजनेस की जितनी एक्टिविटीज थी उनको अलग अलग डिपार्टमेंट में बांट रखा है। सर कौन कौन से? एक है दोस्त मेरा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, दूसरा है मेरा ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट, तीसरा है यहाँ पर selling and distribution department, selling and distribution department, और चौथा है दोस्त मेरा यहाँ पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट। अलग अलग डिपार्टमेंट है। अब मैंने रॉ मटेरियल खरीदा, ये रॉ मटेरियल कौन यूज करेगा? हाँ सोचो, अगर मैंने दोस्त यहाँ पे रॉ मटेरियल खरीदा तो ये रॉ मटेरियल कौन यूज करेगा? सर ये रॉ मटेरियल तो प्रोडक्शन वाले यूज करेंगे, क्योंकि अल्टीमेटली प्रोडक्शन वाले ही तो रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करेंगे। यानी रॉ मटेरियल की Cost किसी एक पर्टिकुलर, मैं अपने बिजनेस के डिपार्टमेंट से या किसी एक पर्टिकुलर बिजनेस के डिवीजन से या किसी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट से या किसी एक पर्टिकुलर प्लांट से या किसी एक बिजनेस के ऑपरेशन से डायरेक्टली रिलेट कर सकता हूं। It can be directly traced to the particular division और the department of the business. मैंने दोस्त यहां पर मान लो वेजेस पे की, तो क्या करोगे सर? वेजेस तो नॉर्मली हम ब्लू कॉलर्ड एम्प्लॉय को पे करते हैं, लेबर को पेमेंट करते हैं जो बिल्कुल गुड्स एंड सर्विसेज के प्रोडक्शन के अंदर इन्वॉल्व है, तो अल्टीमेटली वेजेस का खर्चा भी सीधे सीधे प्रोडक्शन से रिलेटेड होगा। मैंने कहा ठीक है।
मैंने कहा दोस्त लेकिन मैंने यहाँ पे सैलरी पे की है। सर सैलरी किसको पे की है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के लोगों को कि ऑफिस डिपार्टमेंट के लोगों को? मैंने ऑफिस डिपार्टमेंट के लोगों को सैलरी पे की है। तो this expense can be directly connected to, it can have a direct relationship with the office and administrative department. तो ये भी मेरे लिए सैलरी का खर्चा है दोस्त मेरे पास। लेकिन ये चारों के चारों जो डिपार्टमेंट है ना, चारों के चारों डिपार्टमेंट, मेरे पास एक बड़ी सी बिल्डिंग है, उसी बड़ी बिल्डिंग में चारों डिपार्टमेंट चलते हैं और पूरी बिल्डिंग का इलेक्ट्रिक कनेक्शन या इलेक्ट्रिक मीटर एक ही है। अब उस मीटर से मेरा एक इलेक्ट्रिसिटी बिल आया, इलेक्ट्रिसिटी बिल आया। अब इलेक्ट्रिसिटी बिल की Cost को मैं किसके साथ डायरेक्टली रिलेट करूं? किसी के साथ नहीं कर सकते आप, क्योंकि इस इलेक्ट्रिसिटी बिल के बेनिफिट प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को भी मिल रहे हैं, ऑफिस डिपार्टमेंट को भी मिल रहे हैं, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन डिपार्टमेंट को भी मिल रहे हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट को भी मिल रहे हैं। तो अब जिसने जितनी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम की होगी, मुझे उस अपनी इस टोटल इलेक्ट्रिसिटी की Cost को जिसने जितनी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम की होगी उसके बेसिस पर अलग अलग डिपार्टमेंट से रिकवर करूंगा, लेकिन डायरेक्टली तो मैं इलेक्ट्रिसिटी बिल की Cost किसी एक इंडिविजुअल डिपार्टमेंट से या किसी एक इंडिविजुअल प्लांट से या किसी एक इंडिविजुअल प्रोडक्ट से मैं रिकवर नहीं कर सकता, because it is not having the direct relationship with the particular unit, cost unit और the product unit, therefore it is known as your indirect cost. तो सर शॉर्ट में बताओ क्या निकला। कोई भी अगर Cost है, कोई भी अगर Cost है जिसका किसी इंडिविजुअल प्रोडक्ट के साथ, इंडिविजुअल प्लांट के साथ, इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशन के ऑपरेशन या फंक्शन के साथ, ऑपरेशन ऑब्लिक फंक्शन के साथ, फंक्शन के साथ में किसी भी खर्चे का अगर डायरेक्ट रिलेशनशिप है तो वो डायरेक्ट Cost होगी। लेकिन अगर आप किसी खर्चे को किसी भी इंडिविजुअल प्रोडक्ट, प्लांट या बिजनेस ऑपरेशन या फंक्शन से डायरेक्टली रिलेट नहीं कर सकते, उसका डायरेक्ट रिलेशनशिप एस्टेब्लिश नहीं कर सकते, तो फिर ये आपके लिए इनडायरेक्ट Cost हो जाएगी। सर और डिटेल में समझाओ। मैंने कहा दोस्त मान लेते हैं ये मैंने नोट छपवाए। सर एक आय के नोट्स हैं दोस्त, ये नोट्स हैं, ये हाँ ये नोट्स हैं Economics के ही मान लो, ये नोट्स हैं दोस्त मेरे CA Foundation के Economics के। अब ये जो मैंने नोट्स छपवाए हैं इनकी Cost मुझे किससे रिकवर करनी चाहिए? सर Economics से रिकवर करो ना, आपके बिजनेस के भी अलग अलग डिवीजन है, आप अकाउंट भी पढ़ा रहे हो, आप Economics भी पढ़ा रहे हो, तो अब क्योंकि नोट्स Economics के हैं इसलिए आप Economics वाले बिजनेस ऑपरेशन या बिजनेस सेगमेंट से इनकी Cost को रिकवर करो। आप कल को कोई लॉस हुआ तो उसी सेगमेंट में आप उसको ट्रांसफर करो। मैंने कहा ठीक है दोस्त। मैंने एक ऐसी मैनुअल छपवाया। सर मैनुअल के अंदर क्या है? मैनुअल के अंदर दोस्त मैंने ऐसे ही एवं ही सबको बांटने के लिए इसके अंदर कुछ अच्छी अच्छी स्टोरी लिखी हुई है, इसके अंदर कुछ मोटिवेशनल स्टोरीज लिखी हुई है, मैंने ऐसा मैनुअल छपवाया है। मैं सारे स्टूडेंट को बांटूंगा, मैं अपने आ, जो अकाउंट पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हैं उनको ही बांटूंगा, जो Economics पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं उनको ही बांटूंगा। तो मैं अपने मैनुअल सबको बांटने वाला हूं। तो अब मैं इसकी Cost किससे रिकवर करूं सर? अब इसका तो या इस खर्चे का तो डायरेक्ट रिलेशनशिप ना तो आपके अकाउंटिंग के स्टूडेंट्स के साथ में है, ना तो इस खर्चे का डायरेक्ट रिलेशनशिप आपके Economics के प्रोडक्ट के साथ में है, तो फिर अल्टीमेटली ये खर्चा कौन सा होगा आपका?
ये खर्चा होगा आपका indirect cost. So on the basis of relationship, क्या आप किसी खर्चे को किसी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट के साथ में या प्लांट के साथ में या बिजनेस ऑपरेशन या फंक्शन के साथ में डायरेक्टली रिलेट कर सकते हैं? Whether this expense can be directly traceable to the particular product और the operation. If it is, if the answer is yes, it is your direct cost, and if the answer is no, it is your indirect cost. उसके बाद अगला जो क्लासिफिकेशन होता है वो होता है दोस्त on the basis of, on the basis of relevancy. Relevance, relevance, sir relevance का मतलब, रेलेवेंस का मतलब रिलेटेड टू डिसीजन मेकिंग। ये Cost इंपॉर्टेंट है कि नहीं है, whether this cost is important और whether this cost will change as per the decision of management. Management अगर कोई डिसीजन ले और मैनेजमेंट के डिसीजन लेने के कारण अगर आपकी Cost चेंज हो जाए, अगर आपकी Cost बदल जाए, इसका मतलब ये Cost मैनेजमेंट के डिसीजंस के ऊपर इंपैक्ट डालती है। मैनेजमेंट के डिसीजंस ऐसी Cost से इन्फ्लुएंस्ड होते हैं। मैनेजमेंट को इस Cost को कंसीडर करने के बाद ही अपने मैनेजेरियल डिसीजंस लेने होते हैं। तो इसको कहते हैं दोस्त हम लोग रेलेवेंट Cost. इसकी दो अलग-अलग टाइप हो सकते हैं। एक होती है दोस्त इंक्रीमेंटल Cost, इंक्रीमेंटल Cost, और एक होती है इसके अंदर संक Cost. अगर मैनेजमेंट ने कोई नया डिसीजन लिया और नए डिसीजन को लेने से एक पर्टिकुलर कोई Cost है, वो Cost आपकी बढ़ जाएगी। फॉर एग्जांपल, अगर मैं आपको एग्जांपल की बात करूं तो हाँ सुनो, अभी तक हम कुल मिला के साल भर के अंदर 1 लाख यूनिट्स फिनिश गुड्स की बना के मार्केट के अंदर बेचते हैं। उतने में हमारी जो मार्केट की डिमांड है वो पूरी हो जाती है, ना हम ज्यादा प्रोडक्शन करते हैं ना हम कम प्रोडक्शन करते हैं। We are suppose to manufacture 1 lakh unit per annum. हम इसी 1 लाख यूनिट को मार्केट में बेचते हैं और अपना प्रॉफिट को हम मैक्सिमाइज कर रहे हैं। अब ऐसी कंडीशन में अचानक हमारे पास में एक एक्सपोर्ट ऑर्डर आया, एक्सपोर्ट ऑर्डर आया और एक्सपोर्टर हमसे कह रहा है कि मुझे तुम 50,000 यूनिट अलग से बना के दो, लेकिन जो मार्केट रेट है मैं उस रेट पे नहीं लूंगा, मैं आपसे बहुत कम रेट पे लूंगा। अब हम ये सोच रहे हैं कि जो एक्सपोर्ट इंपोर्टर हमसे मार्केट से कम रेट में फिनिश गुड्स खरीदने को तैयार है, इतनी बड़ी क्वांटिटी का ऑर्डर दे रहा है, तो इतनी बड़ी क्वांटिटी का ऑर्डर हमने एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं। अगर मैं क्वांटिटी का ऑर्डर एक्सेप्ट कर लेता हूं या इस एक्सपोर्ट ऑर्डर को एक्सेप्ट कर लेता हूं तो मेरी रॉ मटेरियल की, मेरी वेजेस की, मेरी सारी चीजों की Cost बढ़ जाएगी। तो अल्टीमेटली अगर आप एडिशनल प्रोडक्शन करने के बारे में सोचते हैं या मैनेजमेंट कोई नया डिसीजन लेता है और नए डिसीजन को लेने के चक्कर में अगर आपकी कोई Cost बढ़ जाती है एडिशनल प्रोडक्शन के कारण, जो आप एडिशनल Cost इनकर करते हैं उसको कहते हैं हम लोग इंक्रीमेंटल Cost. इतना ठीक। तो एक हो गई आपकी इंक्रीमेंटल। इंक्रीमेंटल का मतलब होता है एडिशनल, सर ये मार्जिनल है क्या? नहीं, मार्जिनल नहीं है। मार्जिनल का मतलब होता है एक एडिशनल यूनिट को प्रोड्यूस करने में जो एक्स्ट्रा Cost लगती है उसको कहते हैं हम लोग मार्जिनल Cost. लेकिन यहाँ पर एक यूनिट की बात नहीं है, हो सकता है आप एडिशनल 5000 यूनिट बनाने की बात करो तो एडिशनल 5000 यूनिट को बनाने में कितनी एक्स्ट्रा Cost आपको इनकर करनी पड़ेगी, that will be your incremental cost. ठीक, तो जितनी एडिशनल Cost आपको इनकर करनी पड़ेगी for the production of additional quantity of goods and services, that is known as incremental cost. यानी additional cost incurred for producing additional quantity of goods and services. जो additional quantity of goods and services आपको प्रोड्यूस करनी पड़ रही है, उन additional quantity of goods and services के प्रोडक्शन के लिए जितनी एक्स्ट्रा Cost आप इनकर करेंगे वो होगी आपके लिए इंक्रीमेंटल Cost. अब अगर आपने ये डिसीजन लिया तो इतनी Cost आपको एडिशनल इनकर करनी पड़ेगी। लेकिन अगर मैंने डिसाइड कर लिया कि हमको एक्सपोर्ट ऑर्डर कंसीडर नहीं करना, we are not suppose to supply to the exporter importer, तब उस कंडीशन में ये Cost आपको इनकर नहीं करनी पड़ेगी। इसलिए कहीं ना कहीं ये डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में अपने आप में इंपॉर्टेंट Cost हो जाती है। दूसरी होती है संक Cost. अगर मैं संक Cost की बात करूं तो संक डूब Cost खर्चा, जो खर्चा हो चुका हो, पास्ट में आप ऑलरेडी कोई पैसे खर्च कर चुके हो, आप पास्ट में ऑलरेडी कोई कमिटमेंट कर चुके हो, जो पैसे आपने एक बार खर्च कर दिए, हमेशा के लिए खर्च कर दिए, जिसकी आप फ्यूचर में रिकवरी नहीं कर सकते, वो होगी आपकी संक Cost. मतलब cost which can not be recovered, which can not be recovered. आप ये Cost को कभी भी रिकवर नहीं कर सकते। आप कोई भी डिसीजन ले लो, किसी भी तरीके का मैनेजरियल डिसीजन ले लो, मैनेजमेंट एक्शन ले लो, but you will never be able to recover this cost. तो ऐसी जितनी भी Cost आपकी हैं जिनको आप ऑलरेडी खर्च कर चुके हैं लेकिन आप इसको रिकवर नहीं कर सकते, अब उनके थ्रू जो भी आपने रिसोर्सेज एक्वायर किए होंगे उनको यूज करके अपने रेवेन्यू को जनरेट कर लें, उससे आप प्रॉफिट कमा लें, वो एक अलग मुद्दा है, लेकिन जो Cost आप रिकवर नहीं कर सकते वो होगी आपकी संक Cost. अब संक Cost दो अलग अलग कारण से हो सकती है। ये आपकी पास्ट इनकर्ड Cost भी हो सकती है और ये Cost आपके फ्यूचर कमिटमेंट से पास्ट इनकर्ड Cost भी हो सकती है, क्योंकि ये पैसे आप खर्च कर चुके हैं। अब खर्च करने के बाद इन डिसीजंस को रिवर्स नहीं किया जा सकता, रिवर्स करके हम अपनी Cost को रिकवर नहीं कर सकते, तो ये भी आपकी संक Cost होगी। और कई बार हम ऐसे फ्यूचर कमिटमेंट भी कर देते हैं, फ्यूचर कमिटमेंट कर देते हैं जिन फ्यूचर कमिटमेंट से अब पीछे हट पाना पॉसिबल नहीं है। तो ये जो फ्यूचर कमिटमेंट है, जो कमिटमेंट आप कर चुके, जो एग्रीमेंट आप बना चुके, जो कॉन्ट्रैक्ट आप साइन कर चुके, अब आपको इन कॉन्ट्रैक्ट्स को पूरा करना ही पड़ेगा। इसके लिए अब तो ये Cost खर्च करनी ही पड़ेगी, अब आपकी मजबूरी है। आप चाह के भी अपने डिसीजन को रिवर्स नहीं कर सकते, आप चाह के भी अपनी Cost को रिकवर नहीं कर, रिकवर नहीं कर सकते, जिसको कहते हैं हम लोग संक Cost.
इतना क्लियर? यस सर क्लियर। अब उसके बाद एक क्लासिफिकेशन और है on the basis of, on the basis of burden of cost, burden of cost. हालांकि मैं आपको क्लासिफिकेशन समझा जरूर रहा हूं, लेकिन इसको सही तरीके से आप बहुत ज्यादा डिटेल में अगर यूज करेंगे तो इंटरमीडिएट के अंदर, CA इंटरमीडिएट के अंदर यूज करेंगे, या आप आगे जाके जब हायर लेवल की स्टडीज में आप जाएंगे तब इसको यूज करेंगे, क्योंकि यहाँ पे तो सिर्फ अभी यहाँ पे संक Cost का मतलब on the basis of burden कितने टाइप की Cost होती है, मैं छोटा सा यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ सर, ठीक है। एक होती है दोस्त इसके अंदर प्राइवेट Cost, एक होती है इसके अंदर प्राइवेट Cost और एक होती है दोस्त इसके अंदर सोशल Cost. अब सर ये क्या होती है प्राइवेट Cost और सोशल Cost? देखो कोई भी अगर आप अपने इनपुट को यूज करके आउटपुट में कन्वर्ट कर रहे हैं, you are using the different factor production as input, you are using land, labour, capital, entrepreneurship, इन सबको आप यूज कर रहे हैं, फिर गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन कर रहे हैं, फिर आप अपने बिजनेस को चलाने के लिए for the running and maintenance of business आप अलग से पैसे खर्च कर रहे हैं, इन्हीं गुड्स के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन और मार्केटिंग के लिए आप कुछ अलग से पैसे खर्च कर रहे हैं, फिर कुछ नया प्रोडक्ट डेवलप करने के लिए, नई टेक्नोलॉजी डेवलप करने के लिए, नया रॉ मटेरियल डेवलप करने के लिए आप अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे अलग से पैसे खर्च करने पड़ रहे हैं। ये जितना भी आप खर्चा कर रहे हो, भले ही वो एक्सप्लिसिट Cost हो, भले ही वो इंप्लिसिट Cost हो, कोई भी Cost हो, ये जितना भी आप खर्चा कर रहे हैं, इस खर्चे का बर्डन अल्टीमेटली आएगा किसके ऊपर? मैंने कहा दोस्त आपने अपने सारे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन यूज कर लिए, आपने लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप, इन सारे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को यूज कर लिया, सारे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को एज एन इनपुट आपने यूज किया, आपने आउटपुट का प्रोडक्शन कर लिया, आउटपुट के प्रोडक्शन करने के बाद आपने अपने बिजनेस के रनिंग के लिए, आपने अपने बिजनेस के मेंटेनेंस के लिए, बिजनेस के सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए इतने सारे आपने पैसे खर्च किए। अब आप इसको इम्प्लिसिट Cost के नाम से पुकार लो या आप इसको एक्सप्लिसिट Cost के नाम से पुकार लो, जो भी Cost के नाम से पुकारो, अल्टीमेटली इस पूरी Cost का बर्डन आएगा किसके ऊपर? Who is going to bear the burden of this cost? Ultimately इस पूरी Cost का बर्डन तो बिजनेस के जो मालिक हैं, बिजनेस के जो एंटरप्रेन्योर हैं, इनका बर्डन तो अल्टीमेटली बिजनेस के एंटरप्रेन्योर पे ही आना है, बिजनेस के ओनर्स पे ही आना है, बिजनेस के मालिकों के ऊपर ही इसका बर्डन आएगा। बिजनेस को इंटरनली इस Cost की बर्डन को खुद सहन करना पड़ेगा। तो क्योंकि इस Cost का बर्डन बिजनेस को खुद सहन करना पड़ता है, इंटरनली इसको रिकवर करने की कोशिश करनी पड़ती है या इंटरनली इसी Cost के बेसिस पर रेवेन्यू जनरेट करने की कोशिश करनी पड़ती है, तो इसको कहते हैं हम लोग प्राइवेट Cost. लेकिन इस पूरी प्रोसेस के अंदर मतलब आपने क्या किया, आपने सर हमने इनपुट लिया, इनपुट को आपने फिर किस में कन्वर्ट किया, आउटपुट में कन्वर्ट किया। तो इस इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट करते समय आपने कुछ पाप किए हैं सर, हैं। इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट करते समय हमने कैसे पाप कर दिए, कुछ पाप किए हैं। इनपुट को जब आउटपुट में आप कन्वर्ट कर रहे थे तब आपने अपने आसपास की एनवायरनमेंट की जो हवा थी उसको गंदा किया है, जिसको हम लोग कहते हैं एयर पोल्यूशन। आपने इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट करते समय पानी को भी गंदा किया है, जिसको हम लोग कहते हैं वाटर पॉल्यूशन। आपने इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट करते समय भिन्न भिन्न प्रकार की अलग अलग तरीके की भयानक भयानक आवाजें पैदा की हैं। आपकी मशीनें चल रही थी, आपके फैक्ट्रियों के अंदर दुनिया भर का हल्ला हो रहा था, इससे फैला है दोस्त नॉइस पॉल्यूशन। इतना प्लास्टिक आपने बनाया, इस प्लास्टिक के जो भी कवर थे, जितने भी आपने रॉ मटेरियल के प्लास्टिक के कवर को ज़मीनों पे फेंका, उससे आपकी ज़मीन खराब हो गई, उसकी फर्टिलिटी खराब हो गई, तो इसको कहते हैं हम लोग लैंड पोल्यूशन। इतने तरीके से आपने पॉल्यूशन फैलाया है, इतने तरीके से आपने प्रदूषण फैलाया है कि अगर मैं सारे टाइप के पॉल्यूशन का नाम लिखना शुरू कर दूं ना तो शायद पूरी जगह भर जाएगी, लेकिन नाम खत्म नहीं होंगे। अल्टीमेटली दोस्त एक बात बताओ, इस एयर पोल्यूशन का बर्डन कौन सहन कर रहा है? वाटर पोल्यूशन का, नॉइस पोल्यूशन का, लैंड पोल्यूशन का बर्डन किसको सहन करना पड़ रहा है? दिल्ली के पास गुड़गांव में आपने इतना बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया बना दिया, इतनी सारी फैक्ट्री लगी है, जमाने भर की गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हो रहा है, लेकिन उससे जो एयर, वाटर, नॉइस पोल्यूशन ये सब जो फैल रहा है कौन सहन कर रहा है? दिल्ली वाले, हरियाणा वाले, गुड़गांव वाले, जितने लोग रहते हैं अल्टीमेटली सोसाइटी को इसका बर्डन सहन करना पड़ रहा है। हर बड़े शहर के पास एक बड़ी इंडस्ट्रियल यूनिट मिल जाएगी आपको, मुंबई के पास देख लो, पूना के पास देख लो, चेन्नई के पास देख लो, बैंगलोर में देख लो। तो अल्टीमेटली जहां इतनी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रियल यूनिट आपने लगाई है, ये भी तो इनपुट को आउटपुट में ही कन्वर्ट कर रहे हैं, बिजनेस को कर रहे हैं, लेकिन due to their conversion of input into output, due to the production of goods and services, ये जो पोल्यूशन हो रहा है, इस पोल्यूशन का अल्टीमेट बर्डन कौन सहन कर रहा है? इस पोल्यूशन का दोस्त अल्टीमेट बर्डन सोसाइटी सहन करती है। समाज को इसका अल्टीमेट बर्डन सहन करना पड़ता है, सोसाइटी को इसके डिसएडवांटेजेस फेस करने पड़ते हैं। तो ऐसी जो Cost होती है ड्यू टू these production, इसको हम लोग कहते हैं दोस्त social cost, that is known as your social cost. Ultimate burden जब सोसाइटी के ऊपर आना शुरू हो जाए तो that is known as your social cost. Burden के बाद दोस्त अल्टीमेटली अब आगे चला जाए तो एक Cost और भी होती है <clears throat> जिसको हम लोग कहते हैं दोस्त यहां पर on the basis of variability, on the basis of variability. Variability के बेसिस पर Cost तीन तरीके की हो सकती है। मैं यहां पर पहले लिख देता हूं मोस्ट इंपॉर्टेंट।
सर क्यों? अभी तक जितनी Cost पड़ी थी वो इंपॉर्टेंट नहीं थी? नहीं, वो Cost भी इंपॉर्टेंट थी, लेकिन ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसीलिए कह रहा हूं मैं क्योंकि अब आगे आने वाला जो चैप्टर है या आगे आने वाले जितने भी चैप्टर्स हैं और ये जो बचा हुआ चैप्टर है ये इसी Cost की क्लासिफिकेशन पे ज़्यादा बेस्ड है, क्योंकि अब इसके बाद दूसरा और जो तीसरा लेक्चर होगा उसके अंदर मैं इसी Cost को बार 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 यूज करता रहूंगा, इसीलिए आगे के लिए मैं कह रहा हूँ सबसे इंपॉर्टेंट है। इसमें तीन अलग अलग तरीके की Cost हो सकती है। इसके अंदर जो सबसे पहली Cost है दोस्त वो है आपकी फिक्स्ड Cost, दूसरी है आपकी वेरिएबल Cost. सर अब ये क्या होता है सुनो, मैंने कहा कि आप कम आउटपुट करोगे तब भी आपको इतना पैसा तो खर्च करना ही पड़ेगा, आप ज्यादा आउटपुट लोगे तब भी आपको इतना पैसा खर्च करना ही पड़ेगा। आप आउटपुट, आप प्रोडक्शन करो या मत करो आपको इतना पैसा खर्चा करना है। आप प्रोडक्शन की रफ्तार को डबल कर दो, आप सिंगल शिफ्ट आठ घंटे की एक शिफ्ट में काम करो तब भी उतना ही पैसा खर्च करना पड़ेगा। आप आठ आठ घंटे की दो शिफ्ट में काम करके प्रोडक्शन को डबल कर लो और मार्केट के अंदर दुगना double quantity of goods and services बेच के अपना रेवेन्यू डबल कर लो, लेकिन ये खर्चा आपको उतना ही लगेगा। आप ट्रिपल शिफ्ट में काम करोगे तब भी ये खर्चा आपको उतना ही लगेगा, इससे ज्यादा पैसे आपको खर्च नहीं करने पड़ेंगे। तो ऐसी Cost जो हमेशा कांस्टेंट रहे, जो कहती है मैं जैसी थी वैसी हूं और आगे भी वैसी ही रहूंगी, मुझे न, ना तो चेंज होना है और ना मुझे चेंज करने की कोशिश करना, मैं बार बार नहीं बदलती। जब दिमाग खराब होता है ना उसी दिन मैं बदलती हूँ, अदरवाइज मैं हमेशा कांस्टेंट रहूंगी। ऐसी जो Cost होती है इसको कहते हैं फिक्स Cost है। सर ऐसी कौन सी Cost होती है? बहुत सारी Cost है। आपकी फैक्ट्री अगर मान लो फैक्ट्री बिल्डिंग या आपकी जो ऑफिस बिल्डिंग है ये आपने किराए पे ले रखी है, अब ये जो फैक्ट्री बिल्डिंग और ये जो ऑफिस बिल्डिंग आपने किराए पे ले रखी है, आपको इसका रेंट पे करना है? यस सर बिल्कुल पे करना है। सिंगल शिफ्ट में काम करोगे तब भी तो रेंट उतना ही पे करोगे, डबल शिफ्ट में काम करोगे प्रोडक्शन लेवल अगर आप बढ़ा भी दोगे, ज्यादा quantity of goods and services का प्रोडक्शन करोगे तब भी तो Cost आपको उतनी ही पे करनी पड़ेगी। तो प्रोडक्शन को अगर कम भी कर दोगे तब भी आपको Cost उतनी ही पे करनी पड़ेगी। रेंट के बाद दूसरा एग्जाम्पल हो सकता है आपकी इंटरेस्ट की Cost. भाई आप अगर प्रोडक्शन कम करोगे तब भी बैंक से जो लोन लिया उसके अगेंस्ट में इंटरेस्ट तो उतना ही पे करना पड़ेगा। बैंक से आपने जो लोन लिया है उस लोन के अगेंस्ट में आपको इंटरेस्ट का खर्चा तो उतना ही पे करना पड़ेगा। आप प्रोडक्शन कम करोगे तब भी आपको उतना ही इंटरेस्ट पे करना है, प्रोडक्शन ज्यादा पे करोगे तब भी लोन अमाउंट तो कांस्टेंट है तो इंटरेस्ट तो आपको सेम पे करना है। इस तरीके की जो Cost होती है, जो लेवल ऑफ आउटपुट ना तो इंक्रीज होती है ना तो डिक्रीज होती है, which will always remain fixed, which will always remain constant, that is known as fixed cost. ये मैंने आपको जो अभी बताया है ये आपके जनरल क्लासिफिकेशन के बेसिस पर बताया। अभी फिक्स Cost के अंदर मैंने बहुत सारी बातें डिस्कस करनी है, इसलिए मन में अभी अपने कोई विचार लेके मत आना, पहले समझो। अगर डायग्रामेटिकली मैं फिक्स Cost को रिप्रेजेंट करने की कोशिश करूं एक्स एक्सिस पे अगर मैं on the x axis I am taking output, on y axis I am taking cost. तो मैंने कहा अगर मुझे जीरो यूनिट का प्रोडक्शन करना हो तब भी मुझे दस हजार रुपए खर्च करने पड़ेंगे। अगर मैं पाँच हजार यूनिट का प्रोडक्शन करूं तब भी मुझे दस हजार रुपए ही खर्च करने हैं। अगर मैं दस हजार यूनिट का प्रोडक्शन करूं तब भी मुझे दस हजार रुपए ही खर्च करने पड़ेंगे। अगर मैं पचास हजार यूनिट का प्रोडक्शन करूं तब भी मुझे दस हजार रुपए ही खर्च करने पड़ेंगे। तो मैंने कहा इन सारे पॉइंट को जोड़ते हैं, देखते हैं क्या निकलता है। अरे सर ये तो एक स्ट्रेट लाइन बनी। ओके, ये जो स्ट्रेट लाइन कर्व है ये किसको रिप्रेजेंट करेगा? आपकी टोटल फिक्स Cost को रिप्रेजेंट करेगा। अगर आप आउटपुट के लेवल को बढ़ाते हैं, अगर आप आउटपुट के लेवल को इंक्रीज करके यहां तक लेके जाते हैं तब भी Cost आपको उतनी ही इनकर करनी है। अगर आप अपने प्रोडक्शन लेवल को कम करते हैं तब भी Cost आपको उतनी ही इनकर करनी है। अगर आप अपने प्रोडक्शन को जीरो कर देते हैं तब भी Cost आपको उतनी ही इनकर करनी है। सर अगर प्रोडक्शन को जीरो कर देंगे तब क्यों खर्चा करेंगे, हमने तो प्रोडक्शन ही बंद कर दिया। कोरोना वायरस एपिडेमिक, जिसको बड़ा अंग्रेजी नाम दिया कोविड नाइनटीन, तीन महीने तक लॉकडाउन चला। तीन महीने तक लॉकडाउन चलने के बाद तीन महीने तक फैक्ट्रियां बंद रही, तीन महीने तक प्रोडक्शन बंद रहे। तब उस कंडीशन में क्या इन लोगों ने रेंट पे नहीं किया, इन लोगों ने इंटरेस्ट पे नहीं किया सर? लेकिन उस समय तो आरबीआई ने कहा था ना तीन महीने की इंस्टॉलमेंट पे मत करो। आरबीआई ने कहा था कि तीन महीने की इंस्टॉलमेंट डिफर कर दी गई है। आरबीआई ने कहा था कि अगले तीन महीने तक आप अपनी इंस्टॉलमेंट पे नहीं करेंगे तो चल जाएगा, लेकिन तीन महीने के बाद से आपको इंस्टॉलमेंट कंटिन्यू करनी पड़ेगी। उन्होंने इंस्टॉलमेंट माफ नहीं की थी, उन्होंने इंस्टॉलमेंट को डिफर करने कहा था। उन्होंने कहा था क्योंकि आप प्रोडक्शन नहीं कर रहे हैं ड्यू टू लॉकडाउन, इसलिए क्योंकि आपका कोई प्रोडक्शन नहीं है, इनकम नहीं है, इसलिए आप इंटरेस्ट पे मत करो अभी, लेकिन इंटरेस्ट बाद में जाके तो बैंक वाले आपसे रिकवर करेंगे ही करेंगे। तो इसका मतलब ये था प्रोडक्शन जीरो भी हो गया तब भी आपको उतने ही पैसे खर्च करने पड़ रहे थे, इसीलिए ये Cost. अगर आप प्रोडक्शन को बढ़ाते हो तब भी उतने ही पैसे खर्च करने पड़ते हैं, प्रोडक्शन को कम करते हो तब भी आपको उतने ही पैसे खर्च करने पड़ते हैं। तो so cost which will always remain fixed irrespective of the level of output. Level of output क्या है, कम है ज्यादा है, कोई फर्क नहीं पड़ता। Cost which will always remain fixed, which will always remain constant is known as your fixed cost. Fixed cost के अंदर और ज्यादा डिटेल में समझने के लिए इसके कुछ फीचर्स हैं जिनको समझना जरूरी है। सबसे पहली बात, सबसे पहला फीचर इसके अंदर है वो है not a function of, not a function of output. इसका आउटपुट से पहली बात तो कभी कोई लेना देना है नहीं। आप आउटपुट को बढ़ाओगे तब भी Cost उतनी ही लगेगी, आप आउटपुट को कम करोगे तब भी Cost उतनी लगेगी। आउटपुट को जितना चाहो उतना बढ़ाओ, जितना चाहो उतना कम करो, fix cost will always remain constant. इसका आउटपुट के साथ में कभी कोई रिलेशनशिप हो ही नहीं सकता। You can never establish the relationship of fix cost with the output, fix cost with the goods and services produce. इसीलिए हम ये कहते हैं कि fix cost is not the function of output. इसका आउटपुट के साथ कोई लेना देना नहीं है। There is no functional relationship existing between the output and the fixed cost. Second thing, दूसरा इंपॉर्टेंट यहां पर यह है, it is a function of function of capacity. दोस्त इतना याद रखना, यहां पर स्टूडेंट आके गलती कर देते हैं, ये है एक्सीडेंटल स्पॉट। सर ऐसा क्यों? हाँ, फिक्स Cost का आउटपुट के साथ में डायरेक्टली कोई लेना देना नहीं है। There is no functional relationship between the output. Output को बढ़ाओगे तब भी Cost उतनी, आउटपुट को कम करोगे तब भी Cost उतनी, लेकिन जैसे ही आप अपनी कैपेसिटी लेवल को बढ़ाओगे आपकी Cost शूटअप हो जाएगी। सर मतलब अगर आपने कहा कि हम अपने बिजनेस के साइज को डबल करेंगे, बिजनेस के साइज को डबल करोगे तो दो फैक्ट्रियां लगानी पड़ेगी, रेंट डबल हो गया, बैंक से लोन डबल लेना पड़ेगा, इंटरेस्ट डबल हो गया। तो जैसे ही आप अपनी कैपेसिटी को बढ़ाते हैं तो कैपेसिटी बढ़ाते समय, कैपेसिटी बढ़ाते से ही आपकी fix cost automatically shoot up हो जाती है। इसलिए फिक्स Cost का आपके आउटपुट से कोई लेना देना नहीं है। Fix cost is not the function of output, but fix cost is the function of your capacity level. अगर आप अपनी कैपेसिटी लेवल को बढ़ाते हैं तो फिक्स Cost जरूर बढ़ जाती है। इसलिए इस धोखे में मत रहना कि फिक्स Cost जन्मों जन्मांतर तक, सात जन्मों तक कांस्टेंट रहेगी। दो सात जन्मों तक का तो रिश्ता पति पत्नी का है, उसको वहीं रहने दो, फिक्स Cost तक लेके मत आओ। फिक्स Cost आपके कैपेसिटी यूटिलाइजेशन के लेवल के साथ साथ बढ़ती चली जाएगी। ये कंफर्म है? यस सर, कंफर्म है। इसके बाद कुछ फिक्स Cost ऐसी भी होती है जो बिजनेस को शटडाउन करने के बाद भी आपको खर्च करनी पड़ती है। There are certain fix cost which has to be incurred after the shutdown of the business. Sir जैसे कि सर बिजनेस बंद कर दिया, आप क्यों खर्चा करेंगे हम? दोस्त बिजनेस बंद तो कर दिया लेकिन खर्चा तो अभी भी करना है। फॉर एग्जाम्पल आपकी फैक्ट्री के अंदर खूब सारी मशीनें लगी हुई थी, आपने तो बिजनेस शटडाउन कर दिया, आपने तो प्रोडक्शन बंद कर दिया, लेकिन जब तक वो मशीनें नहीं बिक जाती तब तक इस मशीनों का क्या करोगे? सर फैक्ट्री के अंदर ही रखी रहने देंगे, जब ग्राहक आएगा तो वहीं से फैक्ट्री से फैक्ट्री से मशीन उठा के ले जा लेगा, भेज देंगे वहीं से उसको। तो एक बात बताओ, फैक्ट्री तुम्हारी किराए की थी, पहले जैसे मशीनें लगी हुई थी, अभी भी मशीनें वैसी रखी हुई है, तो क्या फैक्ट्री का मालिक आपसे फैक्ट्री का रेंट नहीं मांगेगा? क्योंकि आपने तो प्रोडक्शन बंद कर दिया, लेकिन प्रोडक्शन बंद होने के बाद भी आज भी आपकी मशीनरी उसी फैक्ट्री प्रमाइस के अंदर रखी हुई है, तब भी तो रेंट आपको पे करना पड़ रहा है कि नहीं करना पड़ रहा? तो कुछ Cost ऐसी भी होती है जो बिजनेस के शटडाउन करने के बाद भी आपको इनकर करनी पड़ती है। तो the cost which has to be incurred even after shutting down of the business is known as your shutdown cost. Shutdown cost. तो सर ये क्या पूरी की पूरी फिक्स cost शटडाउन Cost होती है? नहीं, टोटल फिक्स Cost में से वो फिक्स Cost जो आपको बिजनेस को शटडाउन करने के बाद भी इनकर करनी पड़ेगी उसको हम लोग कहते हैं शटडाउन Cost. और इसीलिए क्योंकि फिक्स Cost एक ऐसी Cost होती है जिससे ना तो आज तक कोई बच सका है, ना तो आगे भी कोई बच पाएगा, ना तो आगे इससे कोई बच पाएगा। तो इसीलिए ये जो फिक्स Cost होती है ये होती है हमेशा unavoidable in nature. Fix cost का एक बेसिक बिहेवियर हम लोग जो Economics के अंदर कहते हैं वो कहते हैं अनअवॉइडेबल, आप इसको अवॉइड नहीं कर सकते, अनएस्केपेबल, एस्केपेबल।
अनअवॉइडेबल कह लो, अनएस्केपेबल कह लो, यहाँ पर आप इसको कहीं से भी अवॉइड नहीं कर सकते। ये पैसे तो आपको खर्च करने हैं तो करने ही पड़ेंगे। इसके बाद फिक्स Cost का एक नेचर और भी होता है, ये हमेशा होती है अनकंट्रोलेबल। अनकंट्रोलेबल मैं क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि आप मैनेजमेंट डिसीजन लेके दूसरी Cost को तो कंट्रोल कर सकते हैं, you can control the other cost, but you will never be able to control your fix cost. Fix cost तो जो लगनी है वो तो लगेगी ही लगेगी। आप किसी भी तरह का कोई भी मैनेजरियल एक्शन ले लो, कोई भी मैनेजमेंट डिसीजन ले लो, शॉर्ट रन में आप फिक्स Cost को कहीं से भी कंट्रोल नहीं कर सकते। इसके अगेंस्ट में दूसरी जो Cost है वो है आपकी वेरिएबल Cost. सर अब ये कैसी होती है ये भी समझाओ। मैंने कहा सुनो, वेरिएबल Cost को समझने के लिए फिर से मैं एक डायग्राम बनाता हूं दोस्त। मान लेते हैं ये है मेरा वाई एक्सिस, ये है मेरा एक्स एक्सिस। एक्स एक्सिस पे अभी फिर से हम अपना आउटपुट ले रहे हैं, वाई एक्सिस पे हम अभी अपनी यहाँ पर फिर से Cost ले रहे हैं, ठीक। मैंने कहा जीरो लेवल ऑफ आउटपुट पे मेरी Cost होगी जीरो। जैसे ही आउटपुट का लेवल बढ़ा के करूंगा मैं दस परसेंट या आउटपुट बढ़ाऊंगा, जैसे ही मैं अपने आउटपुट को इंक्रीज करूंगा मेरी Cost यहाँ पर इंक्रीज हो जाएगी। और अगर मैं अपने आउटपुट को बढ़ा के यहाँ तक लेके जाता हूँ तो मेरी Cost और इंक्रीज हो जाएगी। और अपने आउटपुट को बढ़ा के यहाँ तक लेके जाता हूँ तो मेरी Cost यहाँ पर और इंक्रीज हो जाएगी। और अपने आउटपुट को लेके बढ़ा के यहाँ तक लेके जाता हूँ तो मेरी Cost और यहाँ पर इंक्रीज हो जाएगी। सारे पॉइंट को ज्वाइन करते हैं दोस्त, ये है आपकी वेरिएबल Cost. जैसे जैसे मैं अपने आउटपुट को बढ़ाता जाऊंगा, as long as soon as I will increase my output my cost will also increase. और मैंने अपने आउटपुट को बढ़ा दिया, मेरी Cost और इंक्रीज हो गई, आउटपुट और बढ़ गया, Cost और इंक्रीज हो गई, आउटपुट और बढ़ गया, Cost और इंक्रीज हो गई। सर रिवर्स, रिवर्स भी एकदम बिल्कुल ट्रू होगा, वाइसे वर्सा। जैसे कि अगर मैं अपने प्रोडक्शन को कम कर दूं तो मेरी फिक्स Cost कम हो जाएगी, और प्रोडक्शन को कम कर दूं तो फिक्स Cost मेरी और कम हो जाएगी। प्रोडक्शन को अगर मैं और कम कर दूं, सॉरी फिक्स Cost कर, यहाँ पे Cost मेरी और कम हो जाएगी। इसका मतलब जब कभी मेरी Cost मेरे आउटपुट के हिसाब से कम या ज्यादा होती जाए, अगर मैं कह दूं the cost which is having the direct relationship between the output, तो बिल्कुल सही है, variable cost is having the direct relationship with the output. जैसे जैसे आप आउटपुट को बढ़ाएंगे वेरिएबल Cost भी बढ़ जाएगी, आउटपुट को अगर आप कम करेंगे तो आपकी वेरिएबल Cost भी यहां पर कम हो जाएगी। तो the variable, the cost which is having the direct relationship with the output, output बढ़ेगा Cost बढ़ेगी, आउटपुट कम होगा Cost कम होगी। The cost which will vary according to the level of output, vary का मतलब होता है चेंज होना। The cost which will vary, the cost which will change according to the level of output is known as your variable cost. इसका मतलब Variable cost is a function of, variable cost is a function of output, function of output. यहां पे क्या लिखा था, not a function of output, लेकिन वेरिएबल Cost हमेशा किसका फंक्शन होगा, आउटपुट का। आउटपुट के हिसाब से वेरिएबल Cost आपकी कम या ज्यादा होगी, जैसे जैसे आउटपुट बढ़ेगा वैसे वैसे वेरिएबल Cost बढ़ेगी। सर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में Cost ऑफ रॉ मटेरियल सबसे पहला एग्जाम्पल, सबसे बढ़िया एग्जाम्पल, वेजेस की Cost एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इस तरीके की जो Cost होती है भाई सीधी बात है, ज्यादा प्रोडक्शन करना हो तो रॉ मटेरियल भी ज्यादा लगेगा, रॉ मटेरियल की Cost बढ़ जाएगी। ज्यादा प्रोडक्शन करना होगा तो नंबर ऑफ लेबर ज्यादा लगेगी या लेबर आवर आपको ज्यादा लगेंगे तो आपकी वेजेस की Cost या लेबर की Cost आपकी बढ़ जाएगी। तो the cost which will vary according to the level of output is known as आपकी is known as variable cost. अब तीसरी जो Cost है दोस्त वो है यहाँ पर semi variable cost. Semi variable cost, semi variable cost को समझने के लिए यहां पर आ जाता हूं मैं Semi Variable Cost. कोई भी ऐसी Cost जिसको अगर मैं तोड़ूं और दो हिस्सों में तोड़ने के बाद पता चले कि इस Cost का एक पार्ट वेरिएबल है और एक पार्ट फिक्स है, तो इसको कहते हैं हम लोग Semi Variable Cost. यानी वेरिएबल फिक्स Cost और वेरिएबल Cost को मिला के, सर ये तो यानी टोटल Cost नहीं, टोटल Cost नहीं, अगर कोई भी ऐसा ही एक Cost है जिसके अंदर, जिसकी मैं टोटल Cost को अगर ये जिस Cost को मैं तोड़ के देखूं, इसको डीकंपोज करूं, तो उसका एक कंपोनेंट मुझे फिक्स दिखाई देता है, एक कंपोनेंट मुझे वेरिएबल दिखाई देता है, तो फिर वो होगी आपकी Semi Variable Cost. समझने के लिए अगर देखना है तो मान लेता हूं दोस्त ये है मेरा वाई एक्सिस, ये है मेरा एक्स एक्सिस। वाई एक्सिस पे फिर से भी दोस्त मैं यहाँ पे Cost ले रहा हूँ, एक्स एक्सिस पे यहाँ पर आउटपुट ले रहा हूँ। अब मैं अपने Cost कर्व को, जो भी मेरी Semi Variable Cost कर्व है, semi variable cost, semi variable cost curve को इस तरीके से ड्रॉ किया जा सकता है। मैं अगर अपने Cost कर्व को इस तरीके से ड्रॉ करूं तो ये कर्व होगा मेरे लिए Semi Variable Cost. सर क्यों semi variable cost? Semi variable cost इसीलिए क्योंकि अगर मैं जीरो लेवल ऑफ आउटपुट पे बात करूं, अगर मैं जीरो प्रोडक्शन करूं तब भी इतने पैसे तो मुझे खर्च करने ही करने, यहां से लेके यहां तक इतनी Cost तो इनकर करनी पड़ेगी। यानी यहां से अगर मैं एक वाई एक्सिस के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ कर दूं, वाई एक्सिस के पैरेलल अगर मैं एक लाइन ड्रॉ कर दूं, तो ये जो हिस्सा है कहां से कहां तक, यहां से लेके यहां तक का ये जो हिस्सा है ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, फिक्स्ड कंपोनेंट को रिप्रेजेंट करेगा। That represent the fixed component. इतने पैसे तो मुझे खर्च करने ही पड़ेंगे। इसके अलावा भी, इसके अलावा यानी इन एडिशन टू that, अगर मैं अपना प्रोडक्शन बढ़ाता हूं तो इतनी Cost मुझे एडिशनल इनकर करनी पड़ेगी, और अगर मैं अपने प्रोडक्शन को बढ़ा के यहां तक लेके जाता हूं तो मुझे इतनी Cost एडिशनली और इनकर करनी पड़ेगी, और प्रोडक्शन को बढ़ा के यहां तक लेके जाता हूं तो इतनी Cost मुझे और इनकर करनी पड़ेगी। यानी ये जो Cost है ये मुझे एडिशनली अलग से खर्च करनी पड़ेगी अगर मैं अपने प्रोडक्शन के लेवल को बढ़ाता या कम करता हूं, तो इसको हम लोग कहते हैं दोस्त वेरिएबल कंपोनेंट।
वेरिएबल कंपोनेंट। तो कोई भी ऐसी Cost जिसका एक कंपोनेंट फिक्स है और एक कंपोनेंट इसका वेरिएबल है, तो ऐसी Cost को हम लोग कहते हैं Semi Variable Cost. प्रोडक्शन करो या मत करो, इतने पैसे तो तुमको खर्च करने ही पड़ेंगे। अब प्रोडक्शन करोगे तो कुछ पैसे आपको एडिशनली खर्च करने पड़ सकते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं वेरिएबल कंपोनेंट। सर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए सबसे बड़ा एग्जाम्पल आपके लिए बढ़िया एग्जाम्पल हो सकता है इलेक्ट्रिसिटी बिल। इलेक्ट्रिसिटी बिल, आपके घर का जो इलेक्ट्रिसिटी बिल आता है उस इलेक्ट्रिसिटी बिल को कभी गौर से देखना। कभी आपके घर में अगर पाँच हजार रुपए का इलेक्ट्रिसिटी बिल आया होगा तो उस इलेक्ट्रिसिटी बिल में अलग-अलग स्टेट के हिसाब से अलग-अलग हो सकता है। हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज़ का जैसे महाराष्ट्र के अंदर होता है, hundred and twenty rupees meter rent होता है। अब बाकी इसके अलावा, अब इसके अलावा कितने बच गए, five thousand minus one twenty is equal to four thousand eight hundred and eighty rupees, ये होगा पर यूनिट के हिसाब से बिल। यानी अगर मैं इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करूं या नहीं करूं, मुझे हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज़ का, हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज़ का इलेक्ट्रिसिटी बिल तो हर महीने पे करना ही पड़ेगा, ये गारंटी है। तो hundred and twenty rupees is the fix charge in my electricity bill. Sir ये काय का चार्ज हो जाए, ये होता है आपका मीटर रेंट। इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड ने आपके घर में आके जो मीटर लगा के गए हैं ना, उस मीटर का हर महीने वो किराया लेते हैं आपसे। सर हमने तो लेकिन उनको मीटर खरीद के समय पैसे दिए थे। नहीं, ये मीटर के मालिक आप नहीं हो, आपने मीटर खरीदा नहीं था। तो सर जब वो इलेक्ट्रिक कनेक्शन लगवाया था उस समय जो पाँच या जो छह हजार रुपए state board state electricity board को दिए थे वो क्या थे? वो तो दोस्त आपके घर तक इलेक्ट्रिसिटी की लाइन खींचने के चार्जेस थे, वो इलेक्ट्रिसिटी लाइन इंस्टॉल करने के चार्जेस थे आपके। उन्होंने इलेक्ट्रिसिटी लाइन आपके घर तक इंस्टॉल किए, साथ में उन्होंने इलेक्ट्रिसिटी की मीटर की रीडिंग, इलेक्ट्रिसिटी की रीडिंग को काउंट करने के लिए जो मीटर लगाया है, that is the property of your state electricity board. और स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड आपसे हर महीने मीटर के लिए किराया लेता है, उसको कहते हैं हम लोग दोस्त मीटर रेंट। ये तो हमेशा फिक्स रहेगा। तो अगर मैं मोटे मोटे तौर पे देखूं तो फिक्स कंपोनेंट, मेरे एग्जाम्पल में फिक्स कंपोनेंट क्या हो गया, मीटर रेंट। मुझे इतना मीटर रेंट तो हर बार पे करना ही पड़ेगा, तो ये मीटर रेंट मेरे लिए फिक्स्ड Cost होगी, फिक्स्ड कंपोनेंट होगा। लेकिन इसके अलावा जितनी ज़्यादा आप इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेंगे उतना ज़्यादा आपको पर यूनिट इलेक्ट्रिसिटी बिल आपका बढ़ता चला जाएगा, एड ऑन होता चला जाएगा। तो पर यूनिट इलेक्ट्रिसिटी बिल आप जो पे कर रहे हैं वो आपके इलेक्ट्रिक बिल का वेरिएबल कंपोनेंट है। इतना clear? Yes sir, clear. Semi variable cost एक और भी होती है जिसको और लगे हाँ तो समझ लो तो काम ही खत्म हो जाए। ठीक है सर, समझाओ। ये लो, ये है दोस्त आपका एक्स एक्सिस, ये है आपका वाई एक्सिस, ये हो गया जीरो। मैंने कहा कि भाई कोई एक Cost है up to certain level of activity, मान लेते हैं दस परसेंट, जब तक मैं टेन परसेंट एक्टिविटी लेवल पे काम करता हूं ना तब तक ये Cost मेरी कांस्टेंट रहती है।
लेकिन जैसे ही मैं अपनी एक्टिविटी लेवल को टेन परसेंट से बढ़ा के थोड़ा सा ऊपर चले जाऊं, तब अगर मैं अपनी एक्टिविटी लेवल को टेन परसेंट से बढ़ा के थोड़ा सा ऊपर चले जाऊं तो अचानक ये Cost शूटअप हो जाती है, अचानक इंक्रीज हो जाती है। लेकिन फिर वो up to certain level, up to next level of activity, up to next level of activity फिर से वो क्या हो जाती है, कांस्टेंट। लेकिन जैसे ही मैं नेक्स्ट लेवल ऑफ एक्टिविटी को क्रॉस करके और आगे एडिशनल कैपेसिटी पे जाना चाहूं तो फिर ये अचानक शूटअप हो जाती है, अचानक इट विल शूट अप, और फिर ये शूटअप हो जाएगी up to the next level of activity, फिर ये क्या रहेगी मेरे लिए, constant. Up to the next level of activity it will again remain constant. उसके बाद जैसे ही मैं अपनी एक्टिविटी लेवल को बढ़ाऊंगा फिर ये शूटअप हो जाएगी, फिर नेक्स्ट लेवल तक कांस्टेंट रहेगी, फिर ये शूटअप हो जाएगी, फिर नेक्स्ट लेवल तक कांस्टेंट रहेगी। इस तरह से भी आप Semi Variable Cost को कई बार देख सकते हैं। सर ये होता कब है, एग्जाम्पल बताओ। Semi Variable Cost में अगर एग्जाम्पल देखना है, जिसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है दोस्त यहाँ पर supervisor salary. Supervisor salary sir मतलब मान लेते हैं एक सुपरवाइजर मैक्सिमम टेन लेबर को सुपरवाइज कर सकता है। थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि एक सुपरवाइजर मैक्सिमम टेन लेबर को सुपरवाइज कर सकता है। तो मैंने कहा दोस्त अगर एक लेबर लगाऊं तो कितने सुपरवाइजर की जरूरत पड़ेगी, एक, दिख रहा है ना, हाँ। अगर एक लेबर लगाऊं तो बताओ कितने सुपरवाइजर की जरूरत पड़ेगी। सर एक लेबर लगाओगे तो हमको यहाँ पर एक लेबर लगाओगे तो एक ही सुपरवाइजर की जरूरत पड़ेगी, तो सैलरी भी एक ही सुपरवाइजर की देनी है, यस सर। अगर दो लेबर लगा दूं, कितनी लेबर लगा दी मैंने, दो, तो अब कितने सुपरवाइजर लगेंगे? सर दोनों लेबर को भी तो एक ही सुपरवाइजर सुपरवाइज कर लेगा, तब भी एक ही सुपरवाइजर लगेगा। सैलरी कितनी लगेगी, एक ही सुपरवाइजर की। मान लेते हैं एक सुपरवाइजर की सैलरी हमारी महीने की कितनी है, पांच हजार रुपए। मैं अगर दो से तीन लेबर कर दूं तब भी सुपरवाइजर एक, चार लेबर कर दूं तब भी एक, और अप टू अगर टेन लेबर कर दूं तब भी सुपरवाइजर कितना लगेगा, दस लेबर को तो एक सुपरवाइजर ही सुपरवाइज कर सकता है। तो इन सारी सिचुएशन में मुझे कितने सुपरवाइजर की ज़रूरत पड़ेगी, इन सारी सिचुएशन में हमें एक ही सुपरवाइजर की ज़रूरत पड़ेगी। एक सुपरवाइजर की सैलरी है यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये, तो बताओ टोटल खर्चा कितने का हुआ, पाँच हज़ार का। लेकिन दोस्त जैसे ही मैंने कहा कि नहीं अब मैं ग्यारह लेबर यूज़ करूँगा, तो एक सुपरवाइजर मैक्सिमम क्योंकि दस लेबर को ही सुपरवाइज कर सकता है, तो जैसे मैं इलेवेंथ लेबर को बिजनेस के अंदर लेकर आऊंगा, अब मुझे इतनी इलेवन लेबर को मैनेज करने के लिए दो सुपरवाइजर की जरूरत पड़ेगी। तो जैसे मैं इलेवेंथ लेबर को लेके आऊंगा तब मुझे एक नहीं, अब मुझे दोस्त दो सुपरवाइजर की जरूरत पड़ेगी।
क्योंकि अब नंबर ऑफ लेबर 10 को क्रॉस कर गए। अब दो सुपरवाइजर की जरूरत पड़ेगी तो दो सुपरवाइजर की सैलरी कितनी हो गई सर? दो सुपरवाइजर की सैलरी इंटू फाइव थाउजेंड करें तो अब यहाँ पर दस हज़ार रुपये की सैलरी पे करनी पड़ रही है। बात समझ में आई? तो जैसी मैंने लेवल ऑफ एक्टिविटी थोड़ी सी बढ़ाई, अचानक मेरी Cost शूटअप होके यहाँ तक पहुँच गई और Cost शूटअप होके कितनी हो गई, पाँच हज़ार की जगह Cost शूटअप होके हो गई दस हज़ार। अब अगर मैं थोड़ी देर के लिए, कब तक, अगर मैं थोड़ी देर के लिए 20 लेबर तक काम चलाता रहूं, यहां पे खड़ा हूं तो मान लेते हैं कितनी लेबर है 20, अगर 20 लेबर से काम चलाता रहूं तब भी मुझे कितने सुपरवाइजर की जरूरत पड़ेगी सर? तब भी हमें सिर्फ और सिर्फ दो सुपरवाइजर की ही जरूरत पड़ेगी। यहां पर भी क्योंकि 20 लेबर तक दो सुपरवाइजर मैनेज कर सकते हैं तो दो ही सुपरवाइजर लगेंगे, Cost कितनी रहेगी 10,000। लेकिन अगर मैं तुमसे कहूं नहीं, अब मैं 21 लेबर, ट्वेंटी फर्स्ट लेबर को भी बिजनेस के अंदर लेके आऊंगा, एक्टिविटी लेवल को मैं बढ़ाऊंगा, तो जैसी ट्वेंटी फर्स्ट लेबर को बिजनेस के अंदर लेके आऊंगा मैं, अल्टीमेटली अब इन लेबर को मैनेज करने के लिए दो सुपरवाइजर की जरूरत नहीं पड़ेगी, अब इन लेबर को मैनेज करने के लिए एक, दो, तीन सुपरवाइजर की जरूरत पड़ेगी। तीन सुपरवाइजर की सैलरी कितनी होगी, into five thousand is equal to fifteen thousand. अचानक मेरी Cost शूटअप होके कितनी हो गई, 15,000। तो इस तरीके से Cost जैसे जैसे नेक्स्ट लेवल ऑफ एक्टिविटी पे जाते जाते हैं उस तरीके से Cost यहाँ पर अचानक शूटअप होती चली जाती है, but up to next level of activity ये कांस्टेंट रहेगी, उसके बाद ये अचानक शूटअप होगी। तो ऐसी जो Cost होती है, ऐसी Cost को हम लोग कहते हैं कई बार step ladder cost. This cost is known as step ladder cost. कई बार इसी Cost को कहते हैं stair step cost, stair step cost. Economics के अंदर इसको कहते हैं हम लोग स्टेप स्टेयर स्टेप Cost, लेकिन Cost अकाउंटिंग के अंदर इसको कह देते हैं कई बार स्टेप लैडर Cost. ठीक, तो ये आपकी अलग-अलग क्लासिफिकेशन थी Cost की। Cost की इतनी क्लासिफिकेशन डिस्कस करने के बाद, Cost की इतने मैटर को डिस्कस करने के बाद, अब हम अगले लेक्चर के अंदर मिलेंगे। अगले लेक्चर के अंदर दोस्त हम डिस्कस करेंगे Cost Function, उसमें भी सिर्फ हम सिर्फ अगले लेक्चर के अंदर शॉर्ट रन Cost Function के बारे में स्टडी करेंगे। शॉर्ट रन Cost Function को हम लोग स्टडी करेंगे। ठीक, छूट गई है, अभी अभी किसी ने बताया कि सर एक Cost आपने डिस्कस नहीं की, वो दोस्त हाँ बात भी सही है। एक Cost और एक क्लासिफिकेशन होती है, उसको कहते हैं on the basis of acquisition of and the basis of acquisition of productive resources. एक क्लासिफिकेशन मेरी बच गई थी, जल्दी से इसको और समझ लो। Resources on the basis of acquisition of productive resources. आप प्रोडक्टिव रिसोर्सेज को यहां पर एसेट मान सकते हैं। एसेट को खरीदने से या एसेट को एक्वायर करने से रिलेटेड भी <clears throat> दो अलग-अलग तरीके की Cost हो सकती है।
इसके अंदर जो पहली Cost होती है जिसको हम लोग कहते हैं हिस्टोरिकल Cost, जिसको आप अपनी अकाउंट की बुक में रिकॉर्ड करते हैं, और इससे रिलेटेड जो दूसरी Cost है वो है दोस्त हमारी रिप्लेसमेंट Cost. ठीक, तो दो अलग-अलग टाइप की Cost हो सकती है which are related to acquisition of productive resources. एक होगी इसके अंदर हिस्टोरिकल Cost और दूसरी होगी इसके अंदर रिप्लेसमेंट Cost. सर ये क्या होती है? किसी जमाने पहले आपने <clears throat> कोई प्रोडक्टिव रिसोर्सेज खरीदे होंगे। सर आप कह रहे हो प्रोडक्टिव रिसोर्सेज मतलब एसेट, तो एसेट क्यों नहीं बोल देते आप? बात तो सही है, एसेट क्यों नहीं बोल देते, लेकिन दोस्त एक बात बताओ, एसेट की डेफिनेशन क्या होती है? सर एसेट की डेफिनेशन मतलब एक होती है फिक्स्ड एसेट, एक होती है current asset. For example land हमारी फिक्स्ड एसेट्स है, लेबर हमारी, सॉरी लैंड हमारी फिक्स्ड एसेट्स है, मशीन। मैंने कहा एग्जाम्पल नहीं चाहिए मुझे, चाहिए what is the definition of your asset. Sir asset मतलब क्या? अब एसेट मतलब एसेट, उसका मतलब क्या? नहीं, ऐसा नहीं। एसेट की आपकी अकाउंटिंग की भी बड़ी एक स्पेसिफिक डेफिनेशन है। अकाउंटिंग के अंदर एसेट को डिफाइन करते समय लिखा गया है एसेट्स आर इकोनॉमिक रिसोर्सेज। हाँ, अकाउंटिंग के अंदर एसेट को जो डिफाइन किया गया है वो डेफिनेशन भी हमारी Economics से उधार लेके गए हैं। तो एसेट्स आर इकोनॉमिक रिसोर्सेज, उन्होंने भी कहा है कि जो आइटम बिजनेस के अंदर जो आइटम इकोनॉमिक रिसोर्सेज हो which are having the future expected economic benefit is known as asset. तो उन्होंने कहा कि जो इकोनॉमिक रिसोर्सेज हों, और इकोनॉमिक रिसोर्सेज होने का मतलब ये है कि भाई जिनको आप अपनी प्रोडक्शन प्रोसेस में या आप अपने बिजनेस के अंदर यूज कर सकते हो, उसको हम लोग कहते हैं economic resources which can be utilised in the production, that is known as economic resources. तो अब इन्होंने which assets are the item which can be utilised in the production of goods and services इतना बड़ा लिखने की बजाय अकाउंटिंग के अंदर उन्होंने डेफिनेशन को बड़ा छोटा कर दिया। उन्होंने कह दिया assets are economic resources which are having the future expected economic benefit. तो अल्टीमेटली जो आपकी अकाउंटिंग है वो भी ये मानती है कि हम बोलने को तो एसेट बोल देते हैं, लेकिन हम बात किसकी कर रहे हैं, इकोनॉमिक रिसोर्सेज की ही बात कर रहे हैं। तो <clears throat> आपने कभी ना कभी किसी ना किसी जमाने में कोई ना कोई एसेट खरीदी थी। हमने अपने बिजनेस को शुरू किया, बिजनेस को शुरू करते समय हमने बहुत सारी एसेट खरीदी थी। हमने बिजनेस को शुरू करते समय हमने लैंड खरीदा था, हमने लेबर खरीदा था, हमने लैंड खरीदा था, हमने बिल्डिंग खरीदी थी, हमने मशीनें खरीदी थी। तो इस तरीके से हमने कई अलग-अलग एसेट्स एक्वायर की थी। तो उन एसेट्स को खरीदते समय, उन एसेट्स को एक्वायर करते समय जो पैसे हमने उस जमाने में खर्च किए थे उसको हम लोग कहते हैं दोस्त Cost ऑफ एक्विजिशन। यानी अगर हिस्टोरिकल Cost को डिफाइन करना हो तो historical cost can be define as cost incurred at the time of acquisition of asset, at the time of acquisition of asset. जब आपने एसेट को एक्वायर किया होगा तो एसेट को एक्वायर करते समय आपने उस जमाने में जो पैसे खर्च किए होंगे उसको कहते हैं हम लोग हिस्टोरिकल Cost. हिस्ट्री हो चुकी, ठीक है, भूत की बात हो चुकी, तो ऐसी कंडीशन में that is known as your historical cost. अब मैंने कहा दोस्त, मैंने कभी किसी ज़माने में एक एसेट खरीदी थी, मान लेते हैं आज से 10 साल पहले हमने एसेट खरीदी थी, तो आपने भी अकाउंटिंग में पढ़ रखा होगा कि आपकी जितनी भी फिक्स्ड एसेट्स होती हैं उनका हमेशा एक लिमिटेड यूजफुल लाइफ होती है। तो आपकी फिक्स्ड एसेट्स की लिमिटेड यूजफुल लाइफ है। अब कभी ना कभी तो लिमिटेड यूजफुल लाइफ खत्म होगी। जब वो लिमिटेड यूजफुल लाइफ खत्म होगी तब आपकी एसेट पूरी तरह से खराब हो चुकी होगी, भंगार कबाड़ बन चुका होगा, स्क्रैप में कन्वर्ट हो चुकी होगी, ठीक है। कई अलग-अलग रीजन भी आपने डेप्रिसिएशन वाले चैप्टर के अंदर पढ़ रखे होंगे कि एसेट्स की लाइफ क्यों खत्म होती है। तो एसेट की लाइफ खत्म होने के कई रीजन पढ़े थे आपने, normal wear and tear, obsolescence, effluxion of time and all that. इस तरीके के कई अलग-अलग रीजंस के कारण आपकी एसेट्स पुरानी हो जाती है, आउटडेटेड हो जाती है, आउट ऑफ ऑर्डर हो जाती है, खराब हो जाती है, बेकार हो जाती है, स्क्रैप में कन्वर्ट हो जाती है। तब आप क्या करते हैं? तर, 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 तब सर हम उन एसेट्स को बेच देते हैं, उन एसेट्स को अपनी प्रोडक्शन प्रोसेस से बाहर कर देते हैं और उनके बदले में हम नई एसेट्स खरीद के ले आते हैं। ठीक, यानी आप अपनी पुरानी एसेट्स को नई एसेट से बदल रहे हैं, रिप्लेस कर रहे हैं। तो अब जब आप अपनी पुरानी एसेट को नई एसेट से बदलेंगे तो बदलने के लिए आपको जो एडिशनल पैसे खर्च करने पड़ेंगे, जो खर्चा अब करना पड़ेगा एसेट को रिप्लेस करने के लिए, उसको कहते हैं हम लोग replacement cost. Cost incurred at the time of replacement of asset, at the time of replacement, cost incurred at the time of replacement of asset is known as your replacement cost. Sir दोनों तो एक ही बात है ना, किसी जमाने पहले खरीदा था तो हिस्टोरिकल Cost, आज खरीदेंगे तो रिप्लेसमेंट Cost. हाँ, लगभग लगभग अगर दोनों को देखा जाए तो दोनों की दोनों Cost सेम ही होती है, क्योंकि दोनों की दोनों Cost ही कहीं ना कहीं हमारे प्रोडक्टिव रिसोर्सेज की एक्विजिशन से रिलेटेड होती है। मानता हूं मैं भी इस बात को, लेकिन अगर इनके बीच में कोई चीज डिफरेंस पैदा करती है तो वो डिफरेंस पैदा करने वाला element D I F F E R E N C E, difference पैदा करने वाला जो एलिमेंट है वो है दोस्त टाइम। ये पैसे आपने आज से 10 साल बाद खर्च किए थे और ये पैसे आज आप खर्च कर रहे हैं टुडे। तो अल्टीमेटली अगर इतने साल में अगर महंगाई बढ़ी होगी, इन्फ्लेशन आई होगी, तो क्या वही एसेट 10 साल पहले आपको जिस रेट में मिली थी आज भी उसी रेट में मिलेगी क्या? नहीं। इसलिए दोस्त रिप्लेसमेंट Cost आपकी हिस्टोरिकल Cost से अलग हो सकती है due to passage of time. आपने मैथमेटिक्स के अंदर पढ़ रखा है time value of money, simple interest, compound interest, annuity और ना जाने क्या क्या। तो अल्टीमेटली इतना समय बीत गया, 10 साल पुरानी एसेट हो गई, 10 साल में पैसों की कीमत भी तो कुछ बदली होगी कि नहीं। इसलिए रिप्लेसमेंट Cost आपकी हिस्टोरिकल Cost से अलग हो सकती है। अब मैं यहां पे कह सकता हूं कि दोस्त आपका ये लेक्चर खत्म हुआ। आज के लेक्चर के अंदर हम लोगों ने Cost का कंसेप्ट और Cost की अलग-अलग क्लासिफिकेशन की बात की है।
अगले लेक्चर के अंदर हम लोग शॉर्ट रन Cost Function की बात करेंगे। उसके आने वाले लेक्चर में थर्ड लेक्चर के अंदर हम long run cost function की बात करेंगे और थर्ड लेक्चर के साथ ही हमारा ये चैप्टर भी खत्म हो जाएगा। इसको हम अपनी पूरी तरह से तिलांजलि अर्पित कर देंगे। तब तक के लिए दोस्त बाय बाय, अपना ख्याल रखें, अच्छे से रहें, स्टे सेफ।